बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय, धाम के धनी की जय। प्रथम लागू दो चरण को, धनिये न छुड़ाइयो छिन। लाक तले लाल एड़िया, मेरे जीव के यही जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहूं, धनी नजर खोलो बातुन। पलन वालों निरखो नेत्रे, मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के यही जीवन। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्याम श्री Prannath, सखी जीवन हमारो ये। श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का बखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे न तखत। लाल आगे आए बैठे न तखत। संवत सत्रह सौ चालीसे पधारे परणामे, सेवा श्री महाराज करी। क्यों कहूँ इन जुबान से, क्यों कहूँ इन जुबान से। काहू करी न करसी, ए जो उपज्यो इंड। सबकी सेवा शास्त्रों में लिखी है जो ब्रह्मांड, लिखी है जो ब्रह्मांड। धामधनी सच्चिदानंद परब्रह्म स्वरूप लालदास जी के धाम हृदय में विराजमान होकर के श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम परना की बीतक परना का प्रसंग वर्णन करते हुए कहते हैं कि छत्रसाल जी ने जो श्री जी की सेवा की है, ऐसी सेवा न किसी ने किया और न भविष्य में कभी कोई कर सकता है। धामधनी त्रिकालदर्शी हैं, उनके लिए ये कहना संभव है कि कल क्या होने वाला है। इस प्रसंग से ये स्पष्ट दिखने में आ रहा है, यदि लालदास जी अपनी तरफ से कह रहे होते तो कल धामधनी कैसी लीला करने वाले हैं इसका निर्णय करके नहीं कहते हैं, लेकिन यहाँ धामधनी की तरफ से जो कुछ कहा जा रहा है इससे ये पता चल रहा है कि भविष्य के बारे में केवल एक परब्रह्म अक्षरातीत ही भविष्यवाणी कर सकते हैं कि किसके द्वारा क्या होने वाला या नहीं होने वाला। तो छत्रसाल जी ने जो सुंदर साथ के बीच में श्री जी के साथ रह करके सेवा की है, उनकी जैसी सेवा और कोई भविष्य में भी नहीं कर पाएगा। यह ऐसा यहाँ बीतक में प्रसंग लिखा है। जैसे जिन पगले भरे तैसा ही लिखा तिन, इन हिसाब कर देखियो खास गिरोह मोमिन। चौपड़े की हवेली मिने तहाँ पधराए श्रीराज, चले आप सुखपाल ले कांध पर कुंवर महाराज, कांध पर कुंवर महाराज। छत्रसाल जी ने अब श्री जी को अमराई घाट से चोपड़ा की हवेली, सभी सुंदर साथ जो भी पन्ना जी गए होंगे उन्होंने चोपड़ा की हवेली का दर्शन किया है। किलकिला नदी के किनारे से होते हुए पीछे की तरफ से आज भी वहाँ कोई आबादी नहीं है, वहाँ से चल करके चोपड़ा की हवेली की ओर श्री जी की सवारी निकलती है। छत्रसाल जी ने पालकी को अपना कंधा दिया। जब छत्रसाल जी ने ही अपना कंधा दिया तो उनके राज दरबार के दरबारीगण, राज परिवार के अन्य सदस्य भी श्री जी के सवारी में छत्रसाल जी के साथ शामिल हुए। और जैसे ही श्री जी की सवारी अब यहाँ से चल करके चोपड़ा की हवेली में पहुँचते हैं तो उस समय का वर्णन किया। चोपड़े की हवेली में ने तहाँ पधराए श्रीराज। साक्षात धाम के धनी श्री प्राणनाथ जी को चोपड़ा की हवेली में पधराया गया। चले आप सुखपाल ले कांध पर कुंवर महाराज। महाराजा छत्रसाल जी श्री जी की पालकी को अपना कंधा दे करके वहाँ से लेकर के चोपड़ा की हवेली में पहुँचे। सुखपाल धरी द्वार पर अत उछरंग होए, चले आप भीतर को दिन मान्यो सुफल जो सोए। जैसे ही चोपड़ा की हवेली में ले जा करके बाहर श्री जी का सुखपाल उतारा गया, पालकी से श्री जी बाहर निकले, दरवाजे से जैसे ही अंदर प्रवेश करते हैं, मजली रानी ने अपने साड़ी का पावड़ा किया। वो सोचती हैं कि धाम धनी के चरण कमल इस धरती पर ऐसे ही नहीं रखा जाना चाहिए। वहाँ उन्होंने अपनी साड़ी का पावड़ा किया। भीतर चले द्वार में रानी मजली ने आए, किया पावड़ो साड़ी को अत प्रेम दिल ल्याए। ये उनकी प्रेम की निशानी, श्री जी के प्रति श्रद्धा भावना। जैसे ही उन्होंने पावड़ा किया, छत्रसाल जी ने बीच में उनको टोक दिया। तब महाराजे एक ही तुम मेरे आगे क्यों होए, यूं कही उठाई साड़ी को कियो पावड़ो पाग को सोए। अब छत्रसाल जी ने उनको टोक दिया कि रानी, तुम्हारा भाव तो उचित है, लेकिन तुमसे पहले ये मेरा अधिकार है, तुम इसको उठा लो। श्री जी के चरणों में पावड़ा इस तरीके से नहीं बिछाया जाना चाहिए। छत्रसाल जी के अपने भाव थे, उनका अंदाज ही कुछ और प्रकार का होता था। सब सुंदर साथ सेवा करते थे, सबको धामधनी के स्वरूप की पहचान थी, इसीलिए सबने अपना घर द्वार छोड़ करके श्री जी के साथ आए थे। ऐसा नहीं कि और सुंदर साथ उनकी पहचान नहीं कर पाए थे, पहचान सबको थी, लेकिन छत्रसाल जी का अंदाज कुछ और किस्म का था। पलंग बीच जाएगा तब महाराज एक ही तुम मेरे आगे क्यों होए, यूं कही उठाई साड़ी को क्यों पावड़ो पाग को सोए। छत्रसाल जी ने अपने सिर से पाग उतार लिया। सिर स्वाभिमान का प्रतीक है, सिर अपना सर्वस्व है। महापुरुष सिर में हाथ रख करके आशीर्वाद देते हैं अपने से जो छोटे होते हैं, गुरुजन होते हैं, माता पिता होते हैं या जो अपने अग्रज होते हैं, सिर पर हाथ रख करके आशीर्वाद देते हैं। किसी की बड़ाई करनी हो तो उनके सिर पर टोपी या पगड़ी इत्यादि पहनाई जाती है, और जो अपना सब कुछ निछावर करना हो तो वो अपना सिर देता है पहले। तो छत्रसाल जी ने यहाँ अपने सिर से पगड़ी उतार ली और श्री जी के चरणों में पगड़ी बिछा दिया।
श्री जी वहाँ से चलने लगे तो थोड़ा सा तिरछा कदम करके चल देते हैं ताकि कुछ दूरी और ज़्यादा बढ़ जाए। इसके चलते कुछ जहाँ पर श्री जी को पधराने के लिए आसन लगाया गया था, बीच में जगह रह जाती है। मजली रानी ने उनका भी अपना भाव पूरा कर लिया, अपनी साड़ी का पावड़ा उसमें कर दिया और छत्रसाल जी ने श्री जी को जहाँ बैठने के लिए आसन बिछाए थे, श्री जी आप जाकर के आसन पर विराजमान हो जाते हैं। अपनो आप सब आपा सब दियो और दियो सब साज, आरती निछावर करके कही धन धन दिन है आज। अब यह महाराजा छत्रसाल जी कहते हैं, अपनो आपा सब दियो। सुंदर साथ विशेष रूप से कहीं भी दर्शन करने के लिए चले जाते हैं तो कुछ निछावर लेकर के चले जाते हैं, कुछ भेंट इत्यादि लेकर के चले जाते हैं, वस्त्र इत्यादि ले जाते हैं, भोग प्रसाद लेकर के चले जाते हैं। छत्रसाल जी ने श्री जी को क्या भेंट किया यहाँ? अपनो आपा सब दियो। उन्होंने श्री जी के चरणों में अपनी पाग बिछा दिया और उनके चरणों में अपना सिर रख दिया और कहते हैं, यही टीका यही पावड़ो यही निछावर आए। कहते हैं कि यही टीका है, यही पावड़ो है, यही निछावर है। उस समय सम्मान में क्या किया जाता है? या तो टीका किया जाएगा या कोई फूल हार इत्यादि पहना करके स्वागत किया जाएगा, सम्मान किया जाएगा, या पावड़ा इत्यादि बिछा दिया जाएगा। कई जगह सल इत्यादि उड़ाते हैं, कई जगह पुष्पहार इत्यादि से स्वागत करते हैं। छत्रसाल जी ने कैसे स्वागत किया? पगड़ी बिछा दी और उसके बाद निछावर क्या किया? यही टीका यही पावड़ो यही निछावर आए, श्री Prannath जी के चरण पर छत्ता बलि बलि जाए। छत्रसाल जी ने अपना सिर रख दिया। ये मेरा सिर मेरा इस शरीर का सर्वोच्च स्थान का भाग है। इस लौकिक रूप से देखा जाए तो जो कुछ भी मेरे पास है, धन दौलत के रूप में है, रंग रूप है, ऐश्वर्य है, चाहे कुछ भी है, मैंने अपने आप को धनी आपके चरणों में समर्पित कर दिया। अब इससे परे मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है। जब मैंने अपना सिर दे दिया तो मेरा तन मन धन बल बुद्धि जो कुछ भी है सब कुछ आपका है। जैसे एक बार राजा जनक ने अष्टावक्र से कहा था कि मुझे ब्रह्मज्ञान का उपदेश दीजिए और इतने समय में दीजिए, घोड़े पर चढ़ करके उतरने में कितना समय लगता है, इतने देर में मुझे ब्रह्मज्ञान का दीक्षा दीजिए।
अष्टावक्र ने उनसे कहा था, ठीक है, मैं तुम्हें ब्रह्मज्ञान की दीक्षा देता हूँ, लेकिन तुम मुझे गुरु दक्षिणा दो। उन्होंने कहा, ठीक है, आप गुरु दक्षिणा में क्या लेना चाहेंगे? तो उन्होंने कहा, तुम अपना मन दे दो तो मैं तुम्हें गुरु दक्षिणा दे देता हूँ। अष्टावक्र को गुरु दक्षिणा के रूप में जनक ने अपना मन दे दिया। उसके बाद जनक वहां से चल पड़ते हैं। अब इनको इतनी जल्दी लगी थी कि एक पल के अंदर उनको ब्रह्म ज्ञान की दीक्षा चाहिए थी। अब जैसे ही उन, उन्होंने अपना मन ही समर्पित कर दिया तो बाद में सोचते हैं कि अब तो मुझे सोचने का भी अधिकार नहीं है, मन में कोई संकल्प करने का भी अधिकार नहीं, क्योंकि मैंने तो ये गुरु को दक्षिणा में दे दिया है। उसके बाद में पड़े रहते हैं, अब मैंने गुरु को दे ही दिया तो मैं इसका मैं अपनी स्वेच्छा से प्रयोग नहीं कर सकता हूँ। छत्रसाल जी ने यह श्री जी के चरणों में अपना सब कुछ निछावर कर दिया, यानी अब जो कुछ भी श्री जी का आदेश होगा उसके अनुसार ही छत्रसाल ये सारा कार्य करेगा। इसीलिए आपके चरणों में छत्रसाल अपने सब कुछ निछावर करता है और यही आपके लिए टीका है, यही पावड़ो है और यही निछावर है। उसके बाद कहते हैं कि आज आप मेरे द्वार पर आए हैं, इस कभी आकर के छुपते हैं, छुप करके रहते हैं, अपनी रानियों को वहाँ सुरक्षित रखते हैं उस हवेली में, क्योंकि पधराने के लिए उनके पास यहाँ कोई राजमहल था नहीं। भले ये मेरी छोटी सी कुटिया है छिप करके रहने की, आज भी जा करके देखें कोई हवेली है नहीं, आज पीछे थोड़ी सी हवेली बनाई गई है, वो तो बाद में बनी है। जितनी थी आज चोपड़ा मंदिर उतना का उतना ही स्वरूप आप देखने को मिलेगा। वहाँ एक राज्य की सेवा पधराई गई है और दो चार पांच लोग उसमें परिक्रमा भर कर सकते हैं, दो चार लोग बैठ भर सकते हैं, उसके अतिरिक्त तो उसमें कोई जगह है नहीं। बाहर थोड़ी सी जगह है खुले में। श्री जी के चरण कमल यहाँ पड़ गए तो छत्रसाल जी सोचते हैं कि आज मेरा दिन बहुत धन्य है। किरंतन की वाणी में एक प्रकरण आता है, धन्य धन्य सखी मेरे सोई रे दिन, जिस दिन पिया जी सो हुआ रो मिलन। छत्रसाल जी यही सोचते हैं कि आज मेरा दिन धन्य है, आज मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य है कि मैं धाम धनी को अपने यहाँ पधरा पा रहा हूँ। अपने आप को बहुत धन्य मानते हैं।
श्री बाई जी श्री बाई जी को जोड़े राज के बैठाए कर स्नेह, कहनी में न आवही लगे जुगल सोनेह। अब श्री जी को पधराया गया। छत्रसाल जी कहते हैं कि श्री जी से धाम धनी, आप परम धाम में युगल स्वरूप के रूप में हैं, श्यामा जी आपके साथ विराजमान हैं। यहाँ महामती जी के रूप में श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में पांचों स्वरूप विराजमान है। उसमें राज जी का आवेश है, श्यामा जी की सुरता है, अक्षर की सुरता है, जबराइल असराफिल ये दोनों फरिश्ते हैं, सब महामती जी के हृदय में विराजमान है। लेकिन धाम धनी ने जिस महामती का तन धारण किया है, उन मिराज जी की धर्मपत्नी के रूप में तेज कुंवरी जी को शोभा प्राप्त है। जब महामती जी को सर्वस्व मान लिया गया, यही अक्षरातीत का स्वरूप है, ये Prannath का स्वरूप है, और जागनी ब्रह्मांड में यही हमारे धाम के धनी हैं, जिनकी आरती उतारने के लिए छत्रसाल जी यहाँ तैयार हैं सब सुंदर साथ के साथ। तो श्री जी से निवेदन करते हैं कि तेज कुंवरी जी को भी, बाईजू राज जी जिसको प्रेम से सभी सुंदर साथ बुलाते हैं, उनको भी यहाँ आपके साथ बैठना चाहिए, उनको ये शोभा मिलनी चाहिए और हमें आपके साथ उनको भी बैठा करके हमारी इच्छा की पूर्ति हो जाए, सुंदर साथ की इच्छा की पूर्ति हो जाए कि हम दोनों को युगल स्वरूप के रूप में यहाँ देखना चाहेंगे और आरती करना चाहेंगे। श्री जी ने आदेश दिया और दोनों युगल स्वरूप को श्री बाई जी के जोड़े राज के बैठाए कर स्नेह, कहनी में न आवही लगे जुगल सोनेह। छत्रसाल जी को इन युगल स्वरूप से जो प्रेम हुआ है वो लालदास जी महाराज इन शब्दों में यह व्यक्त करने की कोशिश करते हैं। साथ समस्त के बीच में युगल धनी बैठाए, कहे तुम साक्षात अक्षरातीत हो, हम चिन्हे तुम्हें बनाए। बोलिए श्री Prannath प्यारे की। सभी सुंदर साथ जयकारा तो ऊंची आवाज में बोल दीजिए कम से कम। साथ समस्त के बीच में युगल धनी बैठाए, सभी सुंदर साथ की जमात के साथ, और उसमें छत्रसाल जी के जितने भी दरबारी हैं उनके रिश्तेदार हैं या राजकाज से संबंधित जितने भी लोग हैं सब वहाँ उपस्थित हैं। सबके बीच में श्री जी को आसन पर बैठाया गया, ऊंचे आसन पर, और आरती करने के लिए तैयार हुए। तो सबके मन में संशय होता है कि ये किसकी आरती की जा रही है, क्यों की जा रही है, ये आखिर कौन है। सब लोग जानना चाहेंगे, समझना चाहेंगे। इसलिए छत्रसाल जी ने आरती करने से पहले श्री जी का परिचय कराते हुए कुछ कुछ पदों का गायन करते हैं, क्योंकि छत्रसाल जी एक अच्छे कवि भी थे। छत्रसाल जी एक बहुत प्रकांड विद्वान भी थे, भागवत और गीता इत्यादि ग्रंथों से भी वो पहले से अच्छे मर्मज्ञ थे। तो उन्होंने श्री जी के परिचय के ऊपर दो तीन पद बनाए और उन्होंने वहाँ गायन किया। आज भी हर सुंदर साथ अपने घर में आरती से पहले उन पदों को गाता है। पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे, आनंद अखंड अपारे। जिनको यहाँ सिंहासन पर पधराया गया और जिनकी आरती की तैयारी की जा रही है, मैं उनका परिचय देना चाहता हूँ इन जन समुदाय को। ऐसा कह करके छत्रसाल जी कहते हैं, पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे। ये साक्षात परब्रह्म सच्चिदानंद पूर्ण ब्रह्म के स्वरूप हैं, अक्षर ब्रह्म से भी परे हैं। यहाँ दो शब्द प्रयोग हुए हैं, पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे। ब्रह्म तो एक ही होता है, एको ब्रह्म द्वितीयो ना अस्ति। लेकिन यहाँ दो ब्रह्म कहाँ से आए? भगवान जी खेलत बाल चरित्र आप अपनी इच्छा सो प्रकृत, कोटि ब्रह्मांड नजर में आवे, क्षीण में देख के पल में उड़ावे। और ये कौन है? स्वरूप एक है, लीला दोई। अक्षर ब्रह्म अक्षरातीत परब्रह्म के सत्ता के स्वरूप हैं, जो अक्षर ब्रह्म के रूप में लीला करते हैं। अक्षर ब्रह्म सत्ता के स्वरूप होने के नाते सृष्टि को बनाना और मिटाने का कार्य करते हैं। भगवान जी खेलत बाल चरित्र आप अपनी इच्छा सो प्रकृत, अपनी इच्छा के अनुसार प्रकृति का निर्माण करते हैं। उनका मन अव्याकृत जब संकल्प करता है तो मोह सागर के अंदर ऐसे असंख्य असंख्य चौदह लोक उत्पन्न हो जाते हैं और मिट जाते हैं। उसी अक्षर ब्रह्म को यहाँ ब्रह्म शब्द से संबोधन किया और उस अक्षर से भी परे के होने के कारण पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे, अक्षर ब्रह्म से भी परे अक्षरातीत परब्रह्म का साक्षात धाम धनी ये श्री राज जी के स्वरूप है। आनंद अखंड अपारे।
आनंद किसको कहते हैं? जो शरीर, मन, इंद्रिय और प्रकृति से परे, जो आत्मा को विशेष रूप से आत्मा का विषय है, आत्मा को जिससे अखंड शांति की अनुभूति होती है, उसको आनंद कहा जाता है। अन्यथा शरीर, मन और इंद्रियों के द्वारा प्राप्त होने वाले सुखों को जिसको हम आनंद कहते हैं, बहुत लोग कहते हैं कि अच्छा भोजन खा पी करके कहते हैं कि आनंद आ गया, किसी के साथ मिल करके बातचीत करके कहते हैं कि आज बहुत आनंद आया है, किसी चीज़ को देखने के बाद कहते हैं कि आज बहुत आनंद आया है। ये मन इंद्रियों का विषय है, ये सुख का स्वरूप हो सकता है, क्षणिक हो सकता है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ होती है जो अलौकिक चीज़ पढ़ करके, सुन करके, ध्यान में बैठ करके, किसी की बातें सुन करके आत्मा के अंदर एक प्रकार की अनुभूति होती है जो बुद्धि से संबंधित होता है, तो वो भी आनंद का विषय नहीं होता है। ठीक है, जिसको सुन करके, जान करके हम उस आनंद के स्वरूप को जान सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने Tartam-Vani पढ़ लिया, Tartam-Vani से हमने परमधाम को जान लिया, 25 पक्ष की शोभा को जान लिया, युगल स्वरूप की शोभा को जान लिया। उस आनंद में और उस जाने हुए आनंद को साक्षात्कार करके प्रत्यक्ष अनुभूति करते हैं, अंतरात्मा के अंदर उस स्वरूप को प्रत्यक्ष देखते हैं, उस आनंद की तुलना नहीं हो सकती एक आपस में। तो आत्मा का विषय वो आनंद से है, तो उस आनंद के दाता इस साक्षात परब्रह्म के स्वरूप श्री प्राणनाथ जी का है। इसीलिए ये आनंद अखंड आनंद देने वाले हैं। इनके द्वारा जो सुख आनंद दिए जाते हैं वो शरीर, मन और इंद्रियों के धरातल पर दिए जाने वाले सांसारिक सुख रूपी आनंद नहीं है, ये अखंड आनंद देने वाले हैं। शिव सनकादिक आदि कइंचित, ब्रह्मा विष्णु शिव तीनों देवता, संसार के बड़े बड़े ऋषि जिनको हम भगवान कहते हैं, ऋषि कहते हैं, ज्ञानी जन तपस्वी जन के नाम से हम जानते हैं या संसार स्वीकार करता है, जिन्होंने उस परम सत्य को जानने की कोशिश की और न जाने कितनी सदियों तक जिनकी ध्यान साधना तपस्याएं, जिनके दर्शन की इच्छा करते रहे, ऐसे शिव सनकादिक आदि कइंचित शेष न पावत पारे। पाताल में शेषना शेषाई नारायण के रूप में है, ऊपर Adi-Narayan के रूप में है। ये सब पौराणिक व्याख्यान है।
जिन्होंने इच्छा की उस परब्रह्म को देखने की, जानने की, लेकिन कारज कारण बस इस समय उसी परब्रह्म का इस संसार में प्रकट होना जो निश्चित किया था वो प्रकट हो चुके हैं और ये उन्हीं का स्वरूप है। ऐसा कह करके छत्रसाल जी श्री जी के महिमा के लिए, प्रशंसा के लिए और उनकी पहचान के लिए इन पदों का गायन करते हैं। शिव सनकादिक आदि किंचित शेष न पावत पावे, अगम जानी के निगम का है। सृष्टि के प्रारंभ ने, प्रारंभ से लेकर के Veda ओं ने उस ब्रह्म की खोज की। Veda एक ग्रंथ है, ये ग्रंथ कैसे खोज करेंगे? ग्रंथ तो एक जड़ वस्तु होती है, तो ये परमात्मा को खोजने के लिए कहाँ जाएंगे? कहने का तात्पर्य यही है, जिन्होंने इस Veda का ज्ञान प्राप्त किया, उस प्राप्त किए हुए ज्ञान के द्वारा उस परमात्मा की खोज की, तो जिसको जैसा समझ में आया, किसी को साकार रूप में समझ में आया तो उनको साकार कहा, जिनको निराकार रूप में समझ में आया तो उन्होंने निराकार कहा, और जिसको साकार निराकार से परे अखंड अविनाशी स्वरूप वाला समझ में आया तो अखंड अविनाशी स्वरूप के रूप में उनकी पहचान की। अगम जान के निगम का है, लेकिन जिन्होंने Veda के ऋचाओं को पढ़ने के बाद में भी ब्रह्म का स्वरूप कहाँ है, कैसा है, ये नहीं बता पाए और आखिर में जाकर के निराकार तक पहुँचने के बाद ये कहा कि इससे परे ब्रह्म का स्वरूप कैसा है हम नहीं जान सकते। तो उन्होंने Veda ओं ने या उन Veda ओं की ऋचाओं को पढ़ करके जिन्होंने निगम कहा, अगम जान के निगम कहा है, खोजी खोजी पछिहारे, जान के मूल धनी अंगना अपनी सो घर आए हमारे। मेरे धाम के धनी साक्षात मुझे अपनी अंगना समझ करके, मुझे अपनी आत्मा समझ करके मेरे घर ही लेने के लिए आए हैं। इस पद को जो समझ सकता है, इस प्रसंग को जो समझ सकता है, वो आत्मा और परमात्मा के बीच के एक जो गहरा संबंध है उसको अच्छी तरीके से जान सकता है। स्वर्ग वैकुंठ से कोई भी देवता इस संसार में प्रकट होकर के अक्सर भक्तों के पास रहा नहीं करते और आया नहीं करते। कभी आते हैं, दर्शन दे करके चले जाते हैं, लेकिन उनके साथ हमेशा बने नहीं रहते हैं। धामधनी कहते हैं, मैं रह न सकूं रूह बिना, रूह रह न सके मुझ बिन, जब पहचान होवे वाको तो सहे न बिछुआ खिन।
जब धाम धनी अपनी आत्माओं से अलग नहीं रह सकते, आत्माएँ जब अपने धनी की पहचान कर लेती हैं तो वो कभी अपने धनी से एक पल के लिए भी अलग नहीं हो सकती। जब पहचान होवे वाको तो सहे न बिछुआ खिन। जब धनी की पहचान हो जाती है तो धनी का बिछुआ उनको कदाचित सहन नहीं हो सकता। इस प्रकार से छत्रसाल जी कहते हैं कि धाम धनी मुझे अपने घर में ही अंगना समझ करके मुझे लेने के लिए आए और किस प्रकार से आए? जैसे दुल्हा अपनी दुल्हन को लेने के लिए बारात को लेकर के दुल्हन के दरवाजे पर जाता है। श्री ठकुरानी जी सखियाँ शुद्ध लेकर संग पधारे। श्री श्यामा जी को साथ में लेकर के ब्रह्मात्माओं की इस जमात को लेकर के पाँच हज़ार की जमात को लेकर के मुझे खोजते हुए, पूछते हुए, संदेशा देते हुए कि छत्रसाल मैं तुमसे मिलने के लिए आ रहा हूँ। और ये तो आज की बात है, आज से बारह वर्ष पूर्व ही मुझे सपने में मैं तुमसे मिलने के लिए आ रहा हूँ। मुझे अपनी पहचान की छाप दे गए थे। इस प्रकार से मेरे धाम के धनी साक्षात मेरे दरवाजे पर आए हैं तो जाने के मूल धनी अंगना अपनी सो घर आए हमारे श्री ठकुरानी जी सखियाँ शुद्ध लेकर संग पधारे। त्रिगुण फांस के फंद परे थे सो फंदा निर्वारी। त्रिगुणात्मक बंधन में मैं पड़ी हुई थी। ब्रह्मात्माओं का आगमन कब हुआ संसार में? साल नौ से नब्बे मास नौ हुए रसूल को जब रू अल्लाह मिसल गाजी मोमिन उतरे तब। हिजरी संवत लगभग हज़ार वर्ष पूरा होने को था। कुछ वर्ष, सवा नौ वर्ष कुछ बाकी रह जाते हैं। उस समय विक्रम संवत सत्रह सौ, सोलह सौ अड़तीस का समय हो चुका होता है। श्यामा जी के साथ ब्रह्मात्माओं का जागनी ब्रह्मांड में आगमन होता है। 1638 से लेकर के कितने बरस हो गए? ये बीतक प्रसंग चल रहा है 1740 का। 1638 से 1740 कितना हुआ? 100 बरस से ऊपर का समय हुआ। इतने समय तक ब्रह्मसृष्टियाँ इस संसार में रही, तब तक किसी को भी परब्रह्म के स्वरूप के विषय में जानकारी नहीं थी। सबसे पहले परमधाम का ज्ञान इस संसार में किसको मिला? सदगुरुदेव चंद्र जी को, श्यामा जी को मिला। और वो मिला 1678 में।
अब 1740 का समय हुआ, 1638 से लेकर के 78 तक श्यामा जी खोजती रही और जिन आत्माओं की आज भी जागनी नहीं हुई, किसी न किसी रूप में, किसी न किसी तन को धारण किया है इन आत्माओं ने। ऐसा तो है नहीं कि जिन आत्माओं की जागनी नहीं हुई वो सब इकट्ठा होकर के कहीं रहती है, अब जब जागनी की पारी आती है तो वो शरीर धारण करके आती हैं, ऐसा तो नहीं है। जिन आत्माओं की जागनी नहीं हुई थी, जिस परिवार में भी उनका जन्म हुआ, उनके जीव का, उस जीव के ऊपर आत्माओं ने बैठ करके माया की लीला को देखा। देवी के मानने वाले जो परिवार में उनका जन्म हुआ होगा तो देवी की उपासना करती रही होंगी या त्रिदेव की उपासना करती रही होंगी। इस संसार में और किसकी उपासना की जाती है? सबसे ज़्यादा देवी की या शंकर जी की या भगवान विष्णु की, इन्हीं की उपासना की जाती है। अब कुछ पचास साठ सौ सालों के अंदर बहुत सारे संप्रदाय प्रकट हुए हैं जो आज से सौ वर्ष पहले बहुत सारे संप्रदायों का कोई अस्तित्व ही नहीं था। तो आज बहुत सारे ऐसे संप्रदाय, ऐसा ज्ञान सुनने को मिलता है जो बड़े-बड़े ऐसे लोग आते हैं और अपना संप्रदाय निर्माण करते हैं और अपने शिष्यों का एक समूह बनाते हैं और उसको एक संप्रदाय का नामकरण कर देते हैं। उस समय में ज़्यादा ज़्यादा साकारवादी या निराकारवादी हुआ करते थे। साकारवादी मूर्ति पूजक हुआ करते थे या देवी देवताओं के मानने वाले होते थे, या निराकारवादी केवल निराकार ब्रह्म के स्वरूप की उपासना करने वाले होते थे। तो इन्हीं में से उन ब्रह्म सृष्टियों का भी गुजारा होता रहा। त्रिगुणात्मक बंधन में ये ब्रह्म सृष्टियां भी पड़ गई थी। हालांकि इनके जीव को कर्मों का फल मिलता है, जीव कर्मों का फल भोगता है, आत्मा का बंधन केवल अज्ञानता है। लेकिन जब आत्मा को अपने मूल स्वरूप का ज्ञान नहीं, अपने धनी अपने प्रियतम का ज्ञान नहीं, अपने निज घर परमधाम की कोई सुध नहीं, तो बार-बार किसी न किसी रूप में अनेक जीवों का शरीर धारण करती रहेंगी। तो ये भी एक बंधन ही है, चाहे अज्ञानता के बंधन के कारण हो, चाहे कर्मों के बंधन के कारण हो। जीव चौरासी लाख प्रकार की योनियों में भ्रमण करता है, आत्मा भी भले किसी के गर्भ में नहीं जाती, जन्म मरण के दुख उसको नहीं होते, लेकिन जब तक उनकी जागृति नहीं होती तब तक उनको भी शरीर धारण करते रहना पड़ता है। तो छत्रसाल जी कहते हैं, मैं त्रिगुणात्मक बंधन में पड़ी हुई थी मेरी आत्मा, अब धाम धनी की कृपा से इन त्रिगुणात्मक बंधन से मैं मुक्त होने जा रही हूँ। त्रिगुण फांस के फंद पड़े थे सो फंदा निर्वारी, इसीलिए वारी वारी जाऊं मैं अपने पिया पर। छत्रसाल जी कहते हैं मैं अपने धनी पर, ये नहीं कहा कि उन्होंने ये मेरे गुरु हैं, ये महात्मा जी हैं, एक बहुत बड़े सन्यासी हैं या फिर इस धर्म के प्रवर्तक हैं, ऐसा नहीं कहा। वारी वारी जाऊं मैं अपने पिया पर, शोभा मुख से न आए। इनकी शोभा का वर्णन मैं अपने शब्दों में अपने मुख से नहीं कर सकता। सिंहासन आसन पधराए छत्रसाल गुण गाए। सिंहासन पर पधरा करके अब छत्रसाल जी ने यहाँ श्री जी की आरती करते हैं, ताकि सबको ये पहचान हो जाए कि ये कोई सामान्य एक महापुरुष न हो करके ये साक्षात परब्रह्म का स्वरूप है। आज जहाँ भी राज्य की आरती होती है पहले ये पद गाए जाते हैं कि हम किसकी आरती करने जा रहे हैं, हम परब्रह्म सच्चिदानंद स्वरूप की ब्रह्मवाणी को जहाँ पधराए हैं उनकी ब्रह्मवाणी को हम उनका ज्ञानमय स्वरूप मान करके हम उनकी सेवा उपासना इत्यादि या आरती करने जा रहे हैं। तो यहाँ कोई अभी ब्रह्मवाणी नहीं पधराई गई, साक्षात श्री जी का स्वरूप सामने विराजमान है, क्योंकि श्री जी ब्रह्मवाणी उनके द्वारा अवतरित हुई है। ब्रह्मवाणी के देने वाले साक्षात आवेश स्वरूप श्री प्राणनाथ जी के रूप में मौजूद होते हुए उनकी ही आरती हुआ करती थी और Prannath जी में अभी अष्टपहर की सेवा भी होगी तो उनकी ही सेवा होगी। सवेरे उठते हैं तो सुंदर साथी भाव लेता है कि रंग परवाली मंदिर से धामधनी उठ करके आते हैं तीसरी भूमि की पड़साल में। अष्टपहर की लीला का वर्णन करते हुए परिक्रम ग्रंथ में ये प्रकरण जहाँ आता है, श्री जी भी सवेरे जब उठते हैं बंगला दरबार में तो सुंदर साथ उठ करके उनके पलंग के चारों तरफ बैठ जाते हैं और वही भाव लेते हैं कि ये पांचवें भूमि से जैसे तीसरी भूमि की पड़साल में आते हैं, ये वही धाम के धनी ही तो हैं। इस भाव को लेकर के वहाँ तीजी भूमि की पड़साल का गायन किया जाता था। अब यहाँ छत्रसाल जी आरती उतारते हैं और आरती उतारते हैं तो उसमें सबको पता है कि आरती में कौन सी चौपाई बोली जाती है। कंचन थाल चहुमुख दीवाला दीपक ज्योति प्रकाश से अष्टपहर की सेवा में ये आरती का बोध किया जाएगा। पूरी आरती में ये चौपाइयाँ रखी जाती हैं, तो उसमें हम इसकी चर्चा श्रवण करेंगे। अभी छत्रसाल जी ने श्री जी की आरती उतारी और आरती उतारने के बाद क्या कहते हैं? सात समस्त के बीच में जुगल धनी बैठाए, कहे तुम साक्षात अक्षरातीत हो, हम चिन्हे तुम्हें बनाए। कहते हैं आप हमारे साक्षात धाम के धनी हैं, हमने आपको युगल स्वरूप के रूप में यहाँ सिंहासन पर बैठाया। कहे तुम साक्षात अक्षरातीत हो, परमधाम में आप मूल स्वरूप के रूप में नूरी स्वरूप में विराजमान हो, जिसके लिए सारा सुंदर साथ सवेरे उठ करके बोलता है श्री राज श्री ठकुरान जी प्रथम भूमि में विराजमान भय। आप वही स्वरूप तो यहाँ पर विराजे हो। बीतक की शुरुआत कहाँ से होती है? देवचंद्र जी जब घर से निकले थे तो उनके मन में क्या सवाल आया था? उन्होंने अपनी अंतरात्मा से अपने आप से क्या पूछा था सवाल? तू कौन, इत आई क्यों कर, कहाँ है तेरा वतन? यही सवाल था। और धामधनी ने उनको तीसरी बार दर्शन दिया और बातचीत हुई, तब भी उन्होंने यही पूछा, तुम कौन हो, कहाँ से आई हो, ये संसार किसने बनाया, शरीर संसार को छोड़ने के बाद तुझे कहाँ जाना है, और तेरी आत्मा का प्रियतम परमात्मा कौन है। और हम भी अध्यात्म की ओर खोज करने के लिए निकलते हैं तो हमारे मन में क्या सवाल आता है सबसे पहले? और यदि हम कहते कि मैं कौन हूँ, तो मेरे माता पिता ये है, मैं इस गांव का रहने वाला या रहने वाली हूँ, तो आत्मा की तो कोई बात ही नहीं। जब यह दिखता है कि यह शरीर संसार का है, लेकिन इसके अंदर बैठने वाली जो आत्मा है इसका परिचय किसी के पास नहीं है, और वो मेरी आत्मा कौन है, इसका संबंध किसके साथ है, ये सवाल जब हृदय में आ जाता है तो अध्यात्म की पहली सीढ़ी, ये पहला कदम होता है। और यहाँ से जब खोज करना प्रारंभ करते हैं तो खोज करते करते हम आगे तक पहुँचते, हमें Satguru की प्राप्ति होती है, ज्ञान की प्राप्ति होती है। उस ज्ञान के मार्ग पर चल करके हमें कुछ आत्मिक अनुभूति होती है और आखिर में जाकर के हम उस परम तत्व को कई लोग इस शरीर के रहते प्राप्त करते हैं तो कई लोग इस शरीर के छूट जाने के बाद उस परम तत्व को हम प्राप्त करेंगे ऐसा विश्वास रखते हैं। तो इसके लिए क्या चाहिए? पहचान चाहिए। तो पहचान करने के लिए हमें ज्ञान चाहिए, और वो ज्ञान देने वाला, ज्ञान का दाता कौन होना चाहिए? जो एक परम सत्य का स्वरूप हो, वही हो। उनके दिए ज्ञान से यदि हम अपने की पहचान कर लेते हैं तो हमारी मंजिल पूरी हो जाती है।
जब बीतक पूरी सुन लेते हैं और धनी की पूरी पहचान हो जाती है, अपने संबंध की पहचान होती है, तो फिर सुंदर साथ की अंतरात्मा से क्या आवाज़ आती है कि आपने Satguru के स्वरूप को उनकी बीतक श्रवण की, उनको धाम धनी के साक्षात दर्शन हुए, तीसरी बार दर्शन हुए तो उन्होंने पहचान लिया कि यही मेरे धाम के धनी हैं। और वही धाम के धनी महामती जी के हृदय में आकर के विराजमान हो गई। इंद्रावती के हृदय में तो महामती कहलाई। सुंदर साथ ने सूरत में उनकी पहचान की तो यही हमारे धाम के धनी के स्वरूप हैं। सुंदर साथ को जाहिर कर दिया कि जागनी के ब्रह्मांड के हमारे ये महानायक हैं। ब्रह्मात्माओं को इस यहाँ से परमधाम तक ले जाने वाले, परमधाम की ब्रह्मवाणी ला करके देने वाले, सबकी जागनी करने वाले, हमें धनी के चरणों में ईमान दिलाने वाला स्वरूप यही है जिनके हृदय में युगल स्वरूप विराजमान है, उनकी आरती उतारी गई। अब यहाँ से परना जी पहुँचते पहुँचते छत्रसाल जी ने जो पहचान की और सुंदर साथ को पहचान कराया, जो सूरत से पहुँचने वाले सुंदर साथ से वो भी दंग रह गए कि छत्रसाल जी की जो ये सेवा है, जो उन्होंने जो धनी के स्वरूप की पहचान की है। अब यहाँ आकर के छत्रसाल जी क्या कहते हैं, तुम ही उत्तर आए अर्श से इत तुम ही कियो मिलाप। आप परमधाम से आए हो, आप परमधाम में युगल स्वरूप के रूप में विराजमान हो। यहाँ इंद्रावती जी के हृदय में महामती जी की शोभा को लिए हुए आप पांचों स्वरूप सहित विद्यमान हो। श्री धन जी को जोश, आत्म दुल्हन, नूर हुकम, बुद्ध मूल वतन, ये पांचों मिल भई महामत। ये पांचों मिलकर के महामती जी का स्वरूप हुआ और जो हमारे सामने विराजमान है तो यही तो अक्षरातीत का स्वरूप है। तुम ही उतर आए अर्श से इत तुम ही कियो मिलाप, तुम ही दई सुध अर्श की। आपने ही तो हमें परमधाम की जानकारी दी है। जागृत अवस्था में सृष्टिकर्ता अक्षर ब्रह्म जिस अक्षरातीत की लीला को नहीं जान पाते, अक्षरातीत के महल में प्रेमी सक बरतत, सो सुध अक्षर को नहीं किन विध केली करत। अक्षर ब्रह्म जागृत अवस्था में अक्षरधाम में रह करके परमधाम के अंदर की प्रेम लीला को नहीं जान पाए थे। उस प्रेम आनंदमय लीला को धामधनी ने यहाँ आकर के प्रत्यक्ष रूप से हमें अनुभव कराया। और अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि रासलीला हो जाने के पश्चात अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि चार हजार छह सौ साठ वर्षों तक ये इंतजार करती रही कि परब्रह्म का स्वरूप संसार में दोबारा कब प्रकट होगा और वो अखंड का ज्ञान हमें देगा। जिस अखंड के ज्ञान को देने के लिए परब्रह्म की प्रेम आनंद की लीला को जानने की जो मैंने मांग की थी वो मेरी इच्छा पूर्ण करेंगे।
अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि इंतजार करती रही। जब अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि के अंदर परमधाम की वाणी सागर श्रृंगार खिलवत परिक्रम की वाणी उतरी तो अक्षर ब्रह्म की आत्मा ने क्या अनुभव किया? मेरी संगते ऐसी सुधरी बुद्ध बड़ी भई अक्षर। महामती जी कहती हैं, ध्यान देना इस प्रसंग में, मेरी संगते ऐसी सुधरी बुद्ध बड़ी भई अक्षर, तारतम्य सब सुध परी लीला अंदर की घर। महामती जी के हृदय में अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि भी है, असराफिल फरिश्ता भी है, अक्षर ब्रह्म की सुरता भी है और परमधाम की Tartam-Vani भी अवतरण हो रही है। इसमें सागर, श्रृंगार, खिलवत और परिक्रम की वाणी उतरी। परिक्रम में 25 पक्ष की लीला, 25 पक्ष की शोभा, अष्टपहर की लीला, सागर ग्रंथ में आठों सागरों के सुख, युगल स्वरूप का श्रृंगार, ब्रह्मात्माओं का श्रृंगार, श्रृंगार किताब में श्री राज जी के चार स्वरूप का श्रृंगार, जो आज तक अक्षर ब्रह्म ने जिसका साक्षात दर्शन नहीं किया था, चांदनी चौक से आधे मुखारबिंद का दर्शन करके वापस लौट आते थे। वो भी इंद्रावती जी के हृदय में अब अक्षर ब्रह्म को मिल रहा है। तो अक्षर ब्रह्म की सुरता मेरे हृदय में आने से और परमधाम की इन चार किताबों का ज्ञान मिल जाने से बुद्ध बड़ी भई अक्षर। अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि को परमधाम का ज्ञान मिल गया। तारतम्य सब सुध परी, यहाँ तारतम का जो तारतम जिसको कहा गया है उसकी बात कही जा रही है, नहीं तो तारतम ज्ञान तो 1678 में ही देवचंद्र जी के द्वारा प्रकट हुआ था मौखिक रूप से, और Tartam-Vani का अवतरण भी विक्रम संवत सत्रह सौ चौदह पंद्रह से प्रारंभ हो गया था। लेकिन इसमें क्षर अक्षर अक्षरातीत की बात थी जिसको अक्षर ब्रह्म बखूबी जानते थे। परमधाम की कुछ लीलाओं को छोड़ करके, अष्टपहर की लीला या युगल स्वरूप के श्रृंगार को छोड़ करके अन्य जानकारी तो अक्षर ब्रह्म को थी, लेकिन यहाँ 25 पक्ष के लीला, अष्टपहर की लीला और युगल स्वरूप का श्रृंगार और मारिफत की बातें जब अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि को और अक्षर की सुरता को ये इंद्रावती जी के हृदय में मिली तो कहते हैं बुद्ध बड़ी भई अक्षर तारतम ए सब सुध परी लीला अंदर की घर। इस Tartam-Vani के द्वारा, इन चार किताबों के द्वारा तारतम का जो तारतम अंग इंद्रावती विस्तार, इसके द्वारा मुझे परमधाम की सारी सुध मिल गई, सारी जानकारी मिल गई। और इसी अवस्था को श्यामा जी ने किस रूप में वर्णन किया?
ग्यारहवीं सदी में ने मेरी बातुन खुली नजर। देवचंद्र जी का तन भी श्यामा जी का पहला जामा है। रू अल्लाह दो जामा पहरसी दूसरे ऊपर मुद्दार, सोई इमाम महदी जाके बुजुर्गी बेसुमार। इंद्रावती जी का तन श्यामा जी का दूसरा जामा है और उस जामे में जाकर के 1735 के बाद में जब इन चार किताबों का अवतरण हुआ, तारतम का तारतम, उसके बाद श्यामा जी कहती कि मेरी भी बातुन खुली नजर, क्योंकि श्यामा जी की परातम भी फरामोशी अवस्था में है। धाम धनी ने उनको परम धाम का दर्शन तो कराया, जमुना जी का दर्शन कराया, सुंदर साथ को जमुना जी का जलपान कराया, कुछ 25 पक्षों की शोभा का दर्शन उनको करा दिया, लेकिन जो मारिफत की बातें थी वो इंद्रावती जी के हृदय से जागने के दूसरे तन में अवतरित हो रही थी। उसका सुख श्यामा जी को पहले जामे में नहीं मिला था, इसीलिए कहती ग्यारहवीं सदी में ने मेरी बातुन खुली नजर। तभी से श्यामा जी के बादशाही के 40 वर्ष भी शुरू हो जाते हैं। ग्यारहवीं के 10, बारहवीं तीस, ईसा पातशाही साल 40। 1735 से 45 तक ग्यारहवीं सदी होती है, उसके बाद बारहवीं सदी प्रारंभ होती है। तो यहाँ से चल करके श्यामा जी की बादशाही भी दूसरे जामे से ही शुरू होती है, अन्यथा पहला जामा तो उन्होंने 1712 में ही परित्याग कर दिया था। तो यहाँ उनकी बादशाही शुरू हो रही 1735 से, यानी दूसरे जामे में ही उनकी बादशाही शुरू हो जाती है। तो अक्षर ब्रह्म की जागृत बुद्धि को भी जो परमधाम का ज्ञान देने वाले हैं वो स्वरूप यह हमारे सामने विराजमान है। तो ये मेरे धाम के धनी का स्वरूप है, इसलिए इनकी मैं आरती करता हूँ, इनको मैं भोग लगाता हूँ और इनके चरणों में मैं अपना सर्वस्व बलिहारी जाता हूँ। और आगे कहते हैं ये तो मैंने अपनी पहचान बताई, अब जो सुंदर साथ इसमें सहमत नहीं है तो मेरी अंतरात्मा से जो आवाज़ आ रही है वो कुछ इस प्रकार की है। श्री ठकुरानी जी साथ संग ले पधारे मेरे घर। ये श्री ठकुरानी जी श्यामा जी को साथ में लेकर के मेरे घर पधारे हैं। धनी बिना और देखे सो नहीं मिसल मातवर। श्री प्राणनाथ जी के स्वरूप को यदि कोई धाम के धनी सच्चिदानंद परब्रह्म के स्वरूप के अतिरिक्त अन्य किसी रूप में भी देखता है, यदि कोई ये कहे कि छत्रसाल जी के गुरु हैं तो ये पूर्णतः गलत है। छत्रसाल जी अपने शब्दों में कहते हैं धनी बिना तुम्हें और देखे। धाम के धनी के अतिरिक्त यदि आपको कोई और रूप में देखता है, कोई और रिश्ता समझ लेता है, ये मेरे गुरुजी समझता है कोई, या कोई इनको साधु संत महात्मा या इस धर्म के प्रवर्तक के रूप में देखता है, या संसारिक महापुरुषों की तुलना में यदि उस पंक्ति पर खड़ा करके यदि उनकी तुलना करता है तो ये परमधाम की ब्रह्म सृष्टियों के लक्षण सो मिसल नहीं मातवर, मिसल मतलब जमात, उस श्रेष्ठ जमात का वो हिस्सा नहीं हो सकता, या तो उसकी बुद्धि पूर्ण रूप से जागृत अवस्था में उनकी पहचान नहीं कर पा रही है, यही उनकी निशानी है। ये छत्रसाल जी के शब्द हैं। आप तो कछु न, अब तो कछु न हमारो दे चुके हम शीस, आपा रहो न आप बस करो जानो सो बख्शीश। धामधनी मैंने आपके चरणों में अपना सब कुछ निछावर कर दिया, आप जैसा उचित समझो, आपकी कृपा के अनुसार जो हुक्म होगा आपका हुक्म मेरे लिए हमेशा सिरोधार्य होगा। तब बोले श्री राज जी देखे राणा पातशाह सब, पर जो कछु करनी अंकुर की सो इत देखी हम सब। मैंने हिंदुस्तान के बड़े बड़े राजा सम्राट चक्रवर्ती सम्राटों को देखा, छोटे मोटे राजाओं को देखा, लेकिन किसी के अंदर भी परमधाम का अंकुर हमने नहीं देखा। लेकिन छत्रसाल जी के अंदर जो अंकुर है और उन्होंने जो पहचान की और सुंदर साथ को पहचान दी, ये जागनी के ब्रह्मांड पर्यंत अंतिम समय तक सुंदर साथ के लिए इतना मददगार साबित होने वाला है। उन सुंदर साथ को इतना सरल और सुगम मार्ग मिल जाएगा अपने धनी से मिलने के लिए कि उन्होंने कोई कसर बाकी नहीं रखी। आगे साध संतों ने कहा गुरु शिष्य को धर्म। इससे पूर्व काल में, इस कालमाया के ब्रह्मांड में जिन शिष्यों ने अपने गुरु के ऊपर अपना सर्वस्व निछावर करके सेवा की है, शास्त्रों में ऐसे बहुत लोगों का वर्णन आता है, जैसे आरुणि, उद्दालक, सत्यवादी हरिश्चंद्र, बहुत सारे ऐसे महापुरुषों का नाम आता है, या जिन्होंने अपने गुरु के लिए या अपने सम्राटों के लिए अपना सब कुछ निछावर किया। हालांकि कईयों ने अपना शरीर का बलिदान किया है और छत्रसाल जी ने शरीर का बलिदान नहीं किया है। वो सोचते हैं कि ये शरीर के बलिदान से बढ़कर के ये सेवा है, मैं श्री जी के स्वरूप को जान जाऊं और उनके इस अभियान को, उनकी इस अखंड वाणी को मैं जन जन तक फैलाऊं। तो यदि मैं अपने शरीर का बलिदान करूं तो मेरे एक शरीर का बलिदान होगा। यदि इस Tartam-Vani को मैं जन जन तक पहुंचा सकूं, अन्य ब्रह्मात्माओं की जागनी कर सकूं, तो जितने लोगों की जागनी होगी वो भवसागर से पार हो जाएंगे, जन्म मरण के चक्र से परे हो जाएंगे। इस काम को तो आज तक संसार के किसी महापुरुषों ने, किसी वीरों ने और किसी शिष्यों ने, जिन्होंने अपने गुरु के लिए अपना सब कुछ निछावर किया, अपना शरीर का बलिदान दिया, वो तो भौतिक कार्यों के लिए, किसी के राज्य की रक्षा के लिए या गुरु के शरीर की रक्षा के लिए या किसी न किसी रूप में। लेकिन इस श्री प्राणनाथ जी के मार्ग पर मैंने अपने आप को निछावर किया और इस शरीर को जीवित रखते हुए मैंने जो जागनी की सेवा की है, वो सेवा असंख्य शरीर के बलिदान करने से बढ़ करके है, क्योंकि कईयों के बलिदान देने पर किसी जीव को भवसागर से पार नहीं उतारा जा सकता, किसी आत्मा को अपने प्रियतम के चरणों में नहीं पहुंचाया जा सकता। लेकिन छत्रसाल जी ने जिस वाणी का विस्तार किया, उस वाणी के विस्तार के वजह से ही आज आपको धामधनी के चरण कमल मिले। आज हमें धामधनी के चरण कमल मिले। हम अपने घरों में, हम अपनी झोपड़ियों में, हम अंदर मंदिरों में कहीं भी बैठ करके अपने धनी को रिझा सकते हैं, याद कर सकते हैं और हम उनकी पहचान कर सकते हैं। कोई जिज्ञासु आए, पूछने वाला आए तो हम ये कह सकते हैं कि हम परमधाम से आए और उस परमधाम का रास्ता इतना सरल, हद पार बेहद है, बेहद पार अक्षर, अक्षर पार वतन है। जागिए इन घर, इस मार्ग पर जिसने अपनी बलिदान किया उनकी सेवा की कोई तुलना नहीं हो सकती, क्योंकि उनका लक्ष्य मूल मिलावा था, उनका लक्ष्य परमधाम था, उनका लक्ष्य एक परब्रह्म की चरण कमल की प्राप्ति थी। संसार में आज तक सृष्टि के प्रारंभ से आज तक बहुत लोगों ने अपना शरीर का बलिदान किया। पुराणों को सुनते हैं आप, उसमें कईयों का नाम सुने होगा आपने कि एक ऐसे दंपति का प्रसंग आता है जिन्होंने देवी को प्राप्त करने के लिए उन्होंने अपनी एकलौती संतान का बलिदान किया, और उस संतान को भी ऐसे ही अगर दे देना होता तो कोई भी दे देता। देवी ने आकर के उनको क्या कहा, बहुत तपस्या करने के बाद में देवी ने उनको एक पुत्र दिया था, और इस शर्त पर कि देवी जी हमें एक पुत्र दे देना, बाद में ये जो पुत्र होगा आपकी ही सेवा में हम समर्पित करेंगे। और देवी ने समर्पित भी इस प्रकार से मांगा समर्पण कि तुमने कहा था हमने दे दिया, और तुमने जो वचन दिया था उसका पूरा करो, तुम अपने पुत्र को दे दो। कहते हैं ठीक है, दोनों की रजामंदी होनी चाहिए माता पिता की, दोनों राजी हो गए। तो तुमने दिया मैंने लिया, और मैंने दिया तुमने लिया, ये आधा आधा बराबर दोनों का अधिकार है, इसीलिए आधा हिस्सा तुम्हारा होगा, आधा हिस्सा मेरा होगा। तो अब इसको कैसे बांटा जाए? कहेंगे इसको आरे से चीर दिया जाए। कोई माता पिता है जो अपने एकलौती संतान को आरे से जिंदे चीर डाले, कहते हैं ऐसे भगवान नहीं चाहिए हमें, ऐसे परमात्मा नहीं चाहिए, बोल देंगे। दोनों ने मिल करके उस वादे को पूरा करने के लिए उसको बीच में से चीर डाला।
और चीरने के बाद आधा देवी को दिया और आधा अपने पास रखा। किसके काम आया बोलो? किसी के काम आया? ना तो देवी के काम आया, ना माता पिता के काम आया। उसके बाद कहते हैं कि ये आधा ले लो, कहते हैं कि अब नहीं लेंगे, क्योंकि तुमने ये रो करके दिया, रो करके दिया हुआ दान नहीं लिया जाता है। भोजन, दक्षिणा और भोग, प्रेम और सम्मान के साथ ही इसका लेन देन होता है। यदि उसमें सम्मान न हो, प्रेम न हो, या मांग करके लिया गया हो, या जबरदस्ती करके किसी को पीड़ित करके लिया गया हो, तो इसका लेन देन फलदायी नहीं माना जाता है।
घर में हम भोजन बनाते हैं, भोजन जीम लेने के बाद जो बचता है उसका थोड़ी भोग लगाते हैं, पहले भोग के लिए निकालते हैं। यज्ञ किया जाता है, यज्ञ करने के बाद यज्ञ की दक्षिणा सबसे पहले दी जाती है, उसके बाद में अन्य कार्य किए जाते हैं। और भोजन करने के लिए श्री कृष्ण जी ने कहा था, मैं दुर्योधन के घर भोजन करने क्यों नहीं जाऊंगा, उसके पास भले छप्पन प्रकार के व्यंजन हैं, नहीं जाऊंगा, क्योंकि वहाँ प्रेम नहीं है, आमंत्रण नहीं है, वहाँ केवल अपने अहंकार का प्रदर्शन
करने के लिए वो भोजन कराना चाहते हैं, अपनी श्रेष्ठता को प्रदर्शन करने के लिए। जहाँ प्रेम और सम्मान सत्कार न हो वहाँ भोजन नहीं किया जाता है, मना कर दिया। तो उस देवी ने उस कटे हुए आधे हिस्से को नहीं लिया, वापस लौटा दिया। कहते हैं कि तुमने रो करके दक्षिणा दिया है तो ये नहीं लेना चाहिए। तो पूछते, कहते हैं कि नहीं, हमने रो करके नहीं दिया। तो कहते हैं तुम्हारी आंखों में आंसू क्यों है? कहने कि एक तरफ आंसू निकल गए थे, पानी निकल गया था आंखों में से। तो कहते कि ये तो इसीलिए पानी निकला है ताकि मेरा जो ये पुत्र है इसका आधा अंग ऐसा क्या अपवित्र था जिसके कारण देवी के लिए नहीं चढ़ सका, वो हमारे हिस्से का रहा, इसीलिए मेरे आंखों से आंसू निकल गए थे। इतना बड़ा बलिदान किया, लेकिन ये बलिदान किसके लिए था? देवी के लिए था। देवी कहाँ निवास करती हैं? देवी कौन होती है? जो श्रेष्ठ गुणों से संपन्न माताएं होती है वो देवी होती है। देवी की कोई विशेष एक अलग जाति नहीं होती, देवताओं की कोई अलग जाति, भगवान की अलग जाति, राक्षसों की अलग जाति नहीं होती। मैं बार बार कहा करता हूँ, ये मनुष्य कुल में ही पैदा होते हैं, कोई देवी बनते हैं, कोई देवता बनते हैं, कोई भगवान बनते हैं। भगवान राम भी मनुष्य कुल से ही पैदा हुए। राक्षसों का भी एक, रावण को राक्षस के रूप में जाना जाता है, ये ऋषि के कुल में पैदा हुए थे।
ये अपने गुण कर्म स्वभाव के कारण। लेकिन जो छत्रसाल जी ने ये सेवा की है, उन्होंने बलिदान किया है, ये स्वर्ग के लिए बलिदान नहीं किया, इस मृत्युलोक के साम्राज्य के लिए उनका बलिदान नहीं था, वैकुंठ के लिए उनका बलिदान नहीं था, निराकार साकार के लिए नहीं था। ये अखंड अलौकिक Tartam-Vani का जो इस संसार में प्रकटन हुआ, जिस वाणी के प्रकटन होने से सारा संसार को अखंड मुक्ति प्राप्त करने का सौभाग्य का दरवाजा खुला और उस दरवाजे से सबको निकाल करके अखंड भविष्यों में पहुंचाने की ये इतनी बड़ी सेवा होने के कारण छत्रसाल जी की सेवा को इस जागनी के ब्रह्मांड में सर्वोच्च सेवा मानी गई। पहले दाता हम भय गुरु को दीनो शीश, पीछे दाता गुरु भय सब कुछ कियो बख्शीश। अब यहाँ गुरु शिष्य की परंपरा का जो वर्णन करते हुए अब यहाँ आकर के यदि लौकिक रूप से जैसे संसार के लोगों ने अपने गुरु को सर्वस्व निछावर किया, तो छत्रसाल जी ने यहाँ गुरु के रूप में ही अपने साक्षात धाम धनी को प्राप्त किया, तो यहाँ गुरु की तो कोई बात ही नहीं रही। लेकिन लौकिक दृष्टि से देखा जाए तो एक तरह से उनके गुरु के रूप में भी सारे संसार को दिखाई दे रहे हैं। तो इनके लिए भी अगर उदाहरण दिया जाए तो छत्रसाल जी पहले दाता हुए, क्योंकि उन्होंने अपना सिर दे दिया। सिर देने का तात्पर्य सब कुछ दे दिया, और सब कुछ दिया तो उन्होंने सब कुछ लिया भी। तो पीछे दाता गुरु भाई सब कुछ की बख्शीश, जब अपना सर्वस्व दिया तो धाम धनी ने भी उनका, उनको अपना सर्वस्व दिया, सब कुछ बख्शीश कर दिया। अब उसके बाद क्या होता है, बीतेगा उनतालीस दगेगा चालीसा, तब कोई होसी मर्द मर्द का चेला। नानक कहे दिखावे साईं सत सद्दी बेला। ये गुरु नानक जी ने भी जो एक साखी बोली थी कि इस समय में कोई एक ऐसा समय आएगा, कोई एक मर्दों का जमात प्रकट होगा इस संसार में। मर्दों का जमात कौन है? रू अल्लाह मिसल गाजियो। गाजियो मतलब मर्दों का जमात है। तो ये सारी आत्माएं स्त्री रूप में है, लेकिन मर्दों की जमात क्यों कहा? इनके अंदर जो एक मर्द के अंदर एक दिलेरापन होता है, अपने प्रियतम के प्रति सब कुछ निछावर हो जाने का, इसीलिए इनको मर्दों का जमात कहा। जो मर्द लोग कर सकते हैं, जो ऐसा वीरतापूर्ण कार्य अपने धनी के प्रति समर्पण करने वाले कार्य ये कर सकते हैं, इसीलिए इनको मर्दों का जमात कहा गया। तो कोई मर्द मर्द का चेला होगा, उन्होंने इस प्रकार से वर्णन किया। ये न तो श्री जी के शब्द हैं और न ये तो नानक जी ने वाणी में लिखी, गुरु शिष्य की परंपरा के रूप में इन्होंने वर्णन कर दिया था। विजयाभिनंद बुद्ध जी ब्रह्म सृष्टि सिरताज, हाथ हुक्म छत्रसाल के दियो सो अपनो राज। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, महाराजा छत्रसाल जी की जय।
विजयाभिनंद बुद्ध जी, जिसका हमेशा विजय ही भी अभिनंदन करता है, जिनकी कभी पराजय नहीं होती। परमात्मा को कौन पराजय कर सकता है? ब्रह्म के स्वरूप को कौन पराजय कर सकता है? कोई भी नहीं कर सकता। विजयाभिनंद बुद्ध जी ब्रह्म सृष्टि सिरताज, ये बुद्ध जी का स्वरूप ब्रह्म सृष्टियों के सिरमौर स्वरूप है, सिरताज स्वरूप है। हाथ हुक्म छत्रसाल के दियो सो अपनो राज, अपना हाथ श्री जी के, श्री जी ने छत्रसाल जी के सिर पर रखा और कह दिया कि तुम राज तिलक उनको करने के बाद कह दिए तुम आज से महाराजा हुए। उनको छत्ता नाम से पुकार करके उनकी राज तिलक की। साखी कह के थाल ले तिलक कर्यो श्री राज। धाम के धनी स्वरूप श्री Prannath जी ने छत्रसाल जी को राज तिलक किया। भाल माही छत्रसाल के कही आप बैठो महाराज। अब उनके सिंहासन पर बैठा करके उनको भी एक आसन बना करके बैठा करके आज से तुम महाराजा हुए, आज से तुम एक छत्र के समान धर्म की भी रक्षा करोगे और अपने इस साम्राज्य का भी तुम पालन करोगे, इसीलिए तुम्हारा नाम आज प्रिय मैं छत्ता नाम से बुलाऊंगा और तुम छत्र की भांति धर्म और अपनी प्रजा की रक्षा करना। बजी बधाई नृपत की करी आरती प्राण, कई सब जन महाराज जो कहो प्रणाम प्रणाम। अब सब सुंदर साथ ने महाराजा छत्रसाल जी को आज से महाराजा छत्रसाल जी करके संबोधन किया और सबने एक महाराजा की पदवी प्राप्त करने पर सब सुंदर साथ ने उनकी बधाई के गीत गाए और उनकी आरती उतारी गई और सबने छत्रसाल जी को प्रणाम करके अभिवादन किया। साकुंडल शोभा भई प्रकट भई पहचान। अब परमधाम की साकुंडल की आत्मा छत्रसाल जी महाराज के अंदर उनकी आत्मा परात्म का परिचय करके श्री जी ने साकुंडल नाम से उनकी आत्मा को पुकारा। प्रकट भई पहचान सबने जाना। आज भी कहीं हम छत्रसाल जी के पद बोलते हैं तो आखिर में उनके नाम पर उनके लौकिक नाम का प्रयोग नहीं किया जाता है, साकुंडल कुर्बान करके साकुंडल सखी के नाम से ही पुकारा जाता है। छत्रसाल छत्ता हुआ छिपे सब सुल्तान। छत्रसाल जी ने धर्म की भी रक्षा की और अपने साम्राज्य की भी रक्षा करने के बाद सब जो औरंगजेब बादशाह अब हमेशा श्री जी के पीछे लगे, लगा ही रहता था और छत्रसाल जी के पीछे लगा रहता था। जब श्री जी का आशीर्वाद उनको प्राप्त हुआ, उनको महाराजा घोषित कर दिया गया। उसके बाद पन्ना जी की बीतक कुछ इस प्रकार की होती है कि छत्रसाल जी एक दिन श्री जी को बैठा करके हथिनी पर बैठा करके जगह जगह पर ले जाते हैं और शास्त्रार्थ होते हैं। जहाँ शास्त्रार्थ में इन मौलवियों से शास्त्रार्थ होने के बाद उनको पराजय का मुंह देखना पड़ता है। सब लिख करके मेजरनामा लिख लिख करके देते हैं, मोर लगा करके, क्योंकि हमने श्री प्राणनाथ जी को वक्त आखिरत के खाबिंद के रूप में, इमाम महदी के रूप में, कयामत के समय में जाहिर होने वाले खुद खुदा अल्लाह ताला के स्वरूप में हमने उनकी पहचान की है और हमने प्रत्यक्ष रूप से उनको देखा। यदि हमने इसको केवल मौखिक रूप से और शाब्दिक रूप से ही कहा, यदि हम अपनी अंतरात्मा से नहीं कह रहे हैं, यदि हमने इसको झूठ बोला है तो इसी की कसम, ऐसा करके उन्होंने लिख लिख करके जो दिए, ये दिल्ली भेज दिए गए। जब औरंगजेब बादशाह को ये सारे पत्र मिलने लगे तो वो भी इच्छा तो करता था कि हमें भी उनके चरण कमल के दर्शन हो, लेकिन आखिर में उसने अपने पुत्र को पत्र लिखा कि पुत्र, मेरी सत्ता के नशे में जो मेरी अंधी आंखें थी, मेरे घर पर आए हुए उस खुदा अल्लाह ताला इमाम महदी के स्वरूप को मैं नहीं पहचान पाया, मैं उनके चरणों में नहीं जा सका। अब तुम ये ख्वाब मत देखना कि पन्ना में छत्रसाल जी के घर ये खुदाई शक्ति पहुंच चुकी है। अब छत्रसाल जी को तुम युद्ध में जीत करके कभी उनको परास्त करने के दीवा सपना कभी नहीं देखना। ये संदेशा जैसे ही सुना, भारी फौज के साथ दिल्ली से पन्ना के और छत्रसाल जी के ऊपर हमला करने के लिए जो फौज भेज दी गई थी, सात मंजिल दूर तक पार करके जा चुकी थी। उनको वापस बुला लिया छत्रसाल औरंगजेब बादशाह ने, और उसके बाद कभी भी उन्होंने पन्ना के ऊपर छत्रसाल जी के ऊपर हमला नहीं किया। और उसने अपने पुत्र को जो पत्र लिखा, इस प्रकार की बातें उसमें लिखी गई थी। तो छत्रसाल जी को जिस दिन से श्री जी ने अपना आशीर्वाद दे करके महाराज घोषित कर दिया, छिपे सब सुल्तान और श्रृंगार की वाणी जिन्होंने पढ़ी होगी उसमें एक चौपाई आती है, तखत बैठे शाह कहावते कैसे दियो उल्टाए। जो हिंदुस्तान का साम्रा-, साम्राज्य का जो स्वामित्व करते हुए जो औरंगजेब बादशाह जिस तखत पर बैठा था उससे उसको कैसे उल्टा दिया। और उसके घर में एक दिन ऐसा रहा कि कोई दीपक जलाने वाला भी उसका वंश का नहीं रहा। और तब से लगभग लगभग मुगल शासन ही हिंदुस्तान से उसकी जड़ें हिल गई और धीरे धीरे करके आखिर समाप्त ही हुई। ये केवल श्री प्राणनाथ जी ने जो दिल्ली में बारह मोमिनों को जो इन्होंने तकलीफ दी, मार लगाया। उसी दिन श्री जी ने संकल्प कर लिया था कि अब इनकी सत्ता को मैं हिंदुस्तान में कभी जीवित रहने नहीं दूंगा। और ये वचन उनके मुख से क्या निकले थे, सचमुच में मुगल सल्तनत की जड़ समाप्त हो गई। छत्रसाल छत्ता हुआ कया सुंदर बाई जोए। सुंदर बाई सदगुरुदेव चंद्र जी ने अंतिम समय में जो इंद्रावती जी को संदेश दिया था कि साकुंडल सकुमार ये दोनों आत्माएं किसी बड़े घराने में है, जब इनकी जागनी होगी तो बहुत बड़ी जागनी लीला होगी, वो कार्य आज यहाँ संपन्न होता नजर आ रहा है। आप दिखाओ तो अपनी कही साकुंडल सोई। महाराजा छत्रसाल जी अब अपनी पहचान कराएंगे और अपनी सेवा से और अपने धाम धनी की अर्धांगिनी होकर के इस संसार में किस प्रकार से धनी के प्रति समर्पित होना है वो अपनी लीला करके दिखाएंगे। अरुगाव ने श्रीराज को मेवा मिठाई पकवान, अब धाम धनी को भोग लगाने के लिए यहाँ मेवा मिठाई और अनेक प्रकार के पकवान के द्वारा भोग लगता है। फिर और बेर बुलाए भीतर लई सुखपाल, और बार बार श्री जी को जब भी कभी अपने महल में पधराने की इच्छा होती थी, छत्रसाल जी सुखपाल पर बैठा करके अपने घर में लाते हैं। पधराए अपने घरों अत हेत कर प्यार, भूखन पैराए भली भांत शोक शोकियो बड़ो मनोहार। अब श्री जी को छत्रसाल जी ने यहाँ श्रृंगार कराते हैं। श्री जी ने फकीरी भेष धारण किया था। छत्रसाल जी कहते हैं कि धामधनी आप हमारे अक्षर अतीत के स्वरूप हैं, आप हमारे धामधनी के स्वरूप हैं। संध्या के समय में आप सुंदर साथ को बैठ करके परम धाम का ध्यान चितवनी कराते हैं। बल्लभ दास जी होते हैं, वो आगे आकर के कहते हैं हमको इस खेल से सिताब काढ़ो श्रीराज, भय मनोरथ पूर्ण रया न कोई काज। कहते हैं धामधनी हमारी सुरता को यहाँ से कालमाया के ब्रह्मांड से परमधाम की ओर ले चली, हमारी इच्छा पूर्ण हो गई है। अब संसार में हमारी कोई इच्छा बाकी नहीं है। धाम धनी सुनत है वाणी जो मकबूल, दुआएं जो मोमिनों के होत है कबूल, श्री जी उसका कबूल करते हैं और सबको बैठाते हैं और बैठा करके परम धाम की ध्यान चितवनी कराते हैं। तो छत्रसाल जी कहते हैं कि धाम धनी ये बेचारे सारे सुंदर साथ अगर पढ़े लिखे नहीं होंगे, इनको समझ में नहीं आए न आए झांझरी घुंघरी कहाँ भी कड़ला क्या होती है, ये कलंगी क्या होती है, ये समझ में आए ना आए। आपको परमधाम का ऐसा ही श्रृंगार होना चाहिए, सुंदर साथ देख देख करके समझ जाए कि राज्य का स्वरूप ऐसा है।
जैसा मूल मिलावे में स्वरूप का श्रृंगार है, ऐसे ही श्री जी का श्रृंगार कराते हैं छत्रसाल जी। कहते हैं कि आप मेरे धाम के धनी है, यहाँ आए हैं। श्री जी कहते हैं कि अच्छा ठीक है, तुम्हारी सारी बात मान जाऊंगा सुंदर साथ की भलाई के लिए। यदि मेरे श्रृंगार कराने से उनके हृदय में ये भाव बन जाए, उनको समझ में आ जाए कि वह श्रृंगार कैसे कैसे श्रृंगार हैं, उनको ध्यान करने का एक भाव धारणा बनाने का माध्यम बन जाए तो ठीक है, लेकिन जो मेरी ये गोदड़ी है ना, पेबंदी जो ऊपर मैंने बनाई है, नहीं छोड़ूंगा। कहते क्यों? इसमें बहुत बड़ा रहस्य है। इस जागनी ब्रह्मांड में ब्रह्मात्मा न जाने कहाँ कहाँ है, कोई Hindu में है, कोई मुस्लिम में है, कोई सिख में है, कोई ईसाई में है, कोई ब्राह्मण में है, क्षत्रिय में है, शूद्र है, वैश्य में, अनेक प्रकार के मत पंथ समुदाय अनेक प्रकार के विचारों को लिए हुए हैं। लेकिन जब धनी के चरणों में आते हैं तो ये कोई Hindu, मुस्लिम, सिख, ईसाई, स्त्री पुरुष कोई भी नहीं रहते, सबके अंदर एक भावना हो जाती है। तो उन सबको समेट करके मुझे एकत्रित करके इन सुंदर साथ के साथ सबके साथ बराबर न्याय करना है। जैसे एक हजार वस्त्रों के टुकड़ों को इकट्ठा करके एक गोदड़ी बनाई जाती है, ऐसे ही हजारों मतपंथ से मेरे सुंदर साथ को ला करके मुझे सिल करके एक सूत्र में इनको ला करके रखना है। इसीलिए ये मेरी गोदड़ी उसका प्रतीक है, मैं इसको नहीं छोड़ता। अंतिम समय तक अपने पास रखते थे। वरना छत्रसाल जी ने सारे श्रृंगार उतार दिए उनके, और परमधाम का जैसा मोती के माले, इस प्रकार के सारे पांच पांच हार गले में और बाजू बंद इत्यादि और पंच वस्त्रों का श्रृंगार ऐसे करा करके आप अष्टपहर की सेवा सुनेंगे, उसमें बड़ा आनंद आएगा। पधराए अपने घरों अतहेत कर प्यार, भूखन पहराए भली भांत सो कियो बड़ो मनोहार। अब उसके बाद में चीन पहराई जाती है, नौघरी पहराई जाती है और हीरा माणिक चुन्नटों से युक्त अनेक प्रकार के नौ रत्नों से जड़े हुए और उससे सजे हुए इन आभूषणों से श्री जी का श्रृंगार हुआ। और दुगदुगी सांकर तले हीरा माणिक, और सांकर यानी गले में चेन और उसमें दुगदुगी और उसमें हीरा और माणिक लटकते हुए दिखाई दे रहे हैं। पहुंची जड़ाव हीरे की रीझ पहनाई हक, और उन्होंने बहुत रीझ करके हक के स्वरूप श्री प्राणनाथ जी को श्रृंगार कराया। और बाईजीराज जी के भी आभूषणों से उनका श्रृंगार कराती मजली रानी ने, और कुछ अपने आभूषणों से और वस्त्रों से महारानी जी का भी श्रृंगार किया। और साथ ने इत ही सेवा करी बनाए, सो इन जुबा केती कहूँ कहनी में न आए। सेवा जो सुंदर साथ ने जो दिल में भाव लेकर के किया है, मैं अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकता।
तन मन धन सो कियो सब निछावर, हाथ जोड़ ठाड़े भय सिफत भई सब पर। और हर हमेशा सेवा में छत्रसाल जी हाजिर रहते हैं, आठों प्रहर की सेवा में हाथ जोड़ करके कहते हैं, धाम धनी मेरे लिए क्या आदेश है, मेरा ये पिंड मिला हुआ है तो आपकी सेवा के लिए, धर्म की सेवा के लिए है। इसके अतिरिक्त तो दुनिया की लड़ाइयाँ तो बहुत लड़ लिया, उससे मुझे कोई बड़ी उपलब्धि नहीं हुई। हाँ, इतनी उपलब्धि हुई, जिन लड़ाइयों को लड़ करके मैंने इस पंचभौतिक शरीर को जीवित रखा आपके चरणों तक पहुंचने के लिए, ये एक बड़ी कामयाबी है। इसके अतिरिक्त जो कुछ भी मिला वो सब इस संसार के अंदर रह जाने वाला है, लेकिन इसके अतिरिक्त आज के बाद ये शरीर आपकी सेवा में समर्पित हो जाए, धर्म की सेवा में, जागनी सेवा में समर्पित हो जाए, यही मेरे लिए सबसे बड़ी उपलब्धि है। पहचान पूरी करी सेवे कर धनी धाम, बोलिए श्री Prannath प्यारे की। पहचान पूरी भई, अब सब सुंदर साथ के सामने उनकी पहचान हुई और पहचान कराया। और छत्रसाल जी ने किस भाव से, किस रूप में प-, सेवा की, सेवे धनी कर धाम, ये मेरे धाम के धनी हैं। साथ जो अंदर रहे तिन सेवा करी तमाम। और छत्रसाल जी स्वयं श्री जी की सेवा में सब कुछ समर्पित कर गए, तो औरों की तो क्या मजाल की वो सेवा न करें। वो तो इच्छा से भी और इच्छा भी न हो तब भी राजा होने के नाते उनके आदेश का पालन करना पड़ता, लेकिन जो धनी के स्वरूप की पहचान करता है वो स्वेच्छा से ही सेवा करता है। देखा देखी महाराज के ल्याए जो ईमान, बस बसा छाती पर करता था शैतान। देखा देखी में ईमान तो ले आए, लेकिन उनके चाचा श्री की ओर इधर यहाँ संकेत किया जा रहा है, जो बलदीवान जी थे, उनको अच्छा नहीं लगा। श्री जी के चरणों में पावड़े बिछा दिए, उनके प्रसाद लिए। माया की कुछ ऐसी शक्ति अंदर बैठ करके उनको प्रभावित करती है। शैतान किसको कहते हैं, कल के प्रसंग में मैंने कहा था, बार बार नहीं दोहराऊंगा। उनके हृदय पर बैठ करके उनके ईमान को छीनने लगता है। बैठे आप बंगले मीने, बांचे लाल किताब, आप करत है मायने, भाई दो चार बैठे हिसाब। श्री जी बंगला जी के किनारे पर बैठे हैं। आज बंगला जी में जाएंगे, बंगला बड़ा सुंदर दरबार बना हुआ है, ऊपर से तांबा इत्यादि चढ़ा हुआ है, उसकी परत चढ़ी हुई है छत में। सिंहासन पर देखेंगे सोने चांदी इत्यादि जड़ी हुई है और चारों तरफ श्रृंगार करके ऐसा लगता है कि जाकर बैठने का मन करता है।
उस समय बंगला जी का स्वरूप ऐसा नहीं हुआ करता था, क्योंकि अभी अभी पहुँचे हैं, झोपड़ियाँ बनाई गई हैं, घास फूस की टटियाँ बना करके चारों तरफ खड़े कर दिए जाते हैं और ऊपर से छत लगा करके उसी टटियों का छत बांध करके उसमें कपड़े तान दिए जाते हैं और सुगंधित पदार्थों से युक्त जल उसमें छांट दिए जाते हैं ताकि सुगंध बनी रहे। नीचे शायद सुंदर साथ गोबरी ही फेरते होंगे उन दिनों में, कहीं टाइल वाइल तो कहाँ उस समय मिलती लगी होती। श्री जी उसमें एक खाट पर विराजमान होते हैं और चारों तरफ सुंदर साथ ब्रह्ममुनियों का समूह, जिन्होंने कई सालों से मिट्टी में बैठते उठते सोते, मिट्टी के बर्तन में खाते, और रामनगर में आपने सुना होगा कि वहाँ जा कर के ईंट पाथ पाथ करके कच्ची ईंटों की हवेली बना दी और उन हवेलियों को भी जड़ से खोद दिया ताकि ये ब्रह्ममुनि दोबारा ना आए, हमारा झंझट खत्म हो जाए। दुनिया की कहानी है। श्री जी वहाँ पर बैठते हैं और चर्चा वाणी इत्यादि करते हैं। एक दिन बंगला जी के किनार पर बैठे थे, चार सुंदर साथ उनके अगल बगल बैठे। लालदास जी एक किताब पढ़ रहे होते हैं, छत्रसाल जी सामने से आए, दूर ही खड़े हो जाते हैं। ये नहीं सोचते कि मैं राजा हूँ, मेरे दरवाजे पर सब श्री जी आए, सुंदर साथ आए तो मैं भी जा कर के देख लूँ क्या नहीं शिष्टाचार होती है। शिष्टाचार के नाते लालदास जी को संकेत करते हैं, क्या मुझे भी इस सभा में उपस्थित होने की अनुमति है? लालदास जी श्री जी से अनुमति प्राप्त करते हैं कि छत्रसाल जी की भी इच्छा है, क्या मैं उनको बुला सकता हूँ, आपका आदेश है। क्योंकि आज दिन तक छत्रसाल जी ने कुरान का प्रसंग सुना नहीं था और श्री जी उनको सुनाना भी नहीं चाहते थे, इसलिए क्योंकि उनके चाचा जी उनके ऊपर दबाव बना रहे थे। श्री जी के प्रति जो ईमान लाया उनको अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए ये बात छिपाई गई थी। लेकिन छत्रसाल जी पहुंच ही गए और पूछ ही लिया तो श्री जी कहते हैं कि कोई बात नहीं, आओ, संजोग की बात है। लालदास जी उनको बुला लेते हैं, बैठा लेते हैं और कहते हैं कि कुरान में भी कुछ हमारी बात लिखी हुई है, सदगुरु देवचंद्र जी का, मेरा, तुम्हारा, ये सारी बातें लिखी हुई है। हारून और फिरौन का प्रसंग आता है, तुम्हें फिरौन करके लिखा है, हारून औरंगजेब को लिखा हुआ है जो अत्याचारी होता है, मुझे मूसा पैगंबर लिखा है और देवचंद्र जी को ईसा करके लिखा है। इस प्रकार से कुरान में कुछ हमारी बात है, जागनी से संबंधित कुछ बातें इसमें प्रसंग के रूप में, किस्सों के रूप में लिखा हुआ है। तो कहते हैं अच्छा, यदि हमारी बात लिखी है प्रमाणित रूप से है तो फिर हम इस चीज़ को उजागर क्यों न करें। हमारे पास इतना बड़ा अलौकिक ज्ञान है, साक्षात धाम धनी के रूप में आप विराजमान हैं, छत्रसाल जी सुनते ही उस पर ईमान ले आते हैं। सो ए अब करत हैं, इनमें बात अपनी है सब, मोहम्मद साहिब कुरान लियाए सो सब अपनी सबब। इसमें कुछ ब्रह्मसृष्टियों की विशेष बात लिखी हुई है। या मैं बीतक श्री देवचंद्र जी, या मैं अपनी बीतक है श्री देवचंद्र जी को मेरो तेरो नाम, जा दिन जो बीती हम तीनों में सो सब लिखी तमाम। इन तीनों की जागनी लीला के अंदर क्या क्या किस प्रकार की घटनाएं हुई है इसमें लिखा हुआ है। ये बात सुनत महाराज को जोश, जो बड़े जोर, उनके अंदर एक प्रकार का जोश आता है। तो वस्तु को प्रकट करने के लिए हम इस दुनिया में इसका शोर मचा देंगे, खेल में शोर मचा देंगे, ऐसा कह करके जब हमारी बात लिखी हुई है तो हम इसको क्यों छिपा करके रखें। धामधनी ने जिस उद्देश्य से इसको यहाँ भेजा और स्वयं आए, फिर हम क्यों बीच में क्यों मेरा तेरा करें। हम उनका कार्य है, हम तो केवल एक माध्यम है, हमसे जो भी बन पड़ती है वो हमारी सेवा है, हमारी तो कोई औकात नहीं, करने वाले तो सब धाम धनी है, इसीलिए हम इसमें पीछे क्यों हटें। ये बात सुन राजा को आप हुए खुशहाल, जाहिर किया दिन को बख्शी किताब हाल। इसीलिए छत्रसाल जी का जोश उत्साह उमंग देख करके अब उन कुरान को मायने को समझाने के लिए कुछ मार्फत सागर और कयामत नामा की वाणी इत्यादि अब यहाँ पन्ना में ये अवतरित हो जाती है। इससे इसके सारे मारिफत के रहस्य सारे उजागर हो जाते हैं और उन चौपाइयों के द्वारा इन प्रसंगों को और अच्छी तरीके से समझने में आसानी होगी। अब यहाँ किताबें उतरती है। ये बात राजा के घर में कोई कोई को ना आई नज़र, और उनके चाचा श्री जो बलदीवान जी थे उनको समझ में नहीं आई। एक Hindu होकर के कुरान को पढ़ते हैं और कहते हैं कि ये कयामत जाहिर हो गई और खुद खुदा अल्लाह ताला इमाम महदी बन कर के आ गए और उसके मायने हम रुजू करते हैं। ये बात समझ में नहीं आई, किसी एक मौला जी को बुला करके इनका परिचय लिया जाए, वाकई में इनके पास कुरान का कोई ज्ञान है या नहीं है। काजी अब्दुल रसूल महोबा का उस समय का जाना माना एक बहुत बड़ा विद्वान आलमी था, उसको बुला करके ले आते हैं। आया काजी महोबे का नाम अब्दुल रसूल, तिन सेती चर्चा भई कुरान की मकबूल, और कुरान के प्रसंगों के ऊपर चर्चा होने लगी। तीन सेती पूछाए कुरान का सवाल एक, अब उससे कुरान के सवाल पूछे जाने लगे। एक ही जवाब दीजिए, जिन बोलो जवाब अनेक। कहते हैं कि सवाल मैं सवाल करूंगा और उस सवाल का एक ही जवाब देना, या हाँ करना या ना करना, दो तरीके की बात नहीं करना, दूधली बात नहीं करनी है।
काजी अब्दुल रसूल कहते हैं कि मैं जिस प्रकार से पढ़ते पढ़ते मेरी दाढ़ी सफ़ेद हो गई है, बूढ़ा हो चुका हूँ, ऐसे ही पढ़ते पढ़ते मेरा दिल भी पाक हो चुका है, मेरे अंदर कोई किसी प्रकार की छल कपट और अज्ञानता जैसी कोई बात नहीं है। आप कैसे अज्ञानी की तरह उमी होकर के पूछते हो? कुरान की बात तो सब सब मुझे मुजवानी है, कंठस्थ मैं सब बोल सकता हूँ, कहीं से भी पूछ सकते हो। कुरान तमाम तफसीर मुझको रहे याद। कुरान तो क्या सारी तफसीर भी, तफसीर मतलब उसकी टीका, वो भी मुझे सब कुछ याद है। मुझसे ती कई खलक पढ़ के पहुंची मुराद, और मुझसे पढ़ करके बहुत लोग इसके बड़े आलमी हो चुके हैं, इसके बहुत बड़े विद्वान हो चुके हैं। अब पूछते हैं कि पांच प्रकार की पैदाइश क्या है, इस विषय पर बताइए। क्यों दुनिया की पैदाइश लिखी बीच कुरान, समझ जवाब दीजिए है बात बड़ी फिरकान। कुरान का एक भी बहुत बड़ा प्रसंग है, इसमें दुनिया की पैदाइश के बारे में बताओ, दुनिया की कहाँ से पैदाइश हुई। तो वो जवाब देते हैं कि ये तो कुन की पैदाइश है। कुन कहने मात्र से, यानी नारायण ने जो संकल्प किया, सांकल्पिक सृष्टि एको हम बहुश्याम, इसी को कुरान में कुन की पैदाइश कहा गया, संकल्प करने से हो जा कहने से हो गया है। अब इस प्रकार से दुनिया की पैदाइश के बारे में पूछा और आगे जा कर के कहते हैं पांच पैदाइश की कुरान में बात की गई है। पांच भांत की पैदाइश लिखी अल्लाह कलाम, खबर कोई न पावई पड़ी खलक तमाम। ये कुरान को तो पढ़ते रहते हैं, इसको क्रमबद्ध रूप से एक तरफ से वर्णन न होने के कारण कहीं शुरू में, कहीं बीच में, कहीं अंतिम में अलग-अलग वर्णन है। अब एक एक पूछा जाए तो कोई बता भी दे, अब पांचों प्रकार की और क्रमबद्ध रूप से पूछा जाए तो इनको इसका जवाब नहीं बना। खबर कोई न पावई पड़े खलक तमाम, सब दुनिया पढ़ती तो है लेकिन इसका मायने किसी से खुलता नहीं है। तब कुरान आगे धरी खोल दिए किताब, खोल देखो किताब, तिलकल रसूल में लिखा आया नहीं जवाब। अब देखो जो तीसरा सिपारा है तिलकल रसूल, पहला अलिफ लाम मीम, दूसरा सयकुल, तीसरा तिलकल रसूल है। इसमें अगर देखो तो इसमें सारी बात लिखी हुई है, कुछ जाकर के अंतिम में लिखा है, क्रमबद्ध रूप से भले नहीं लिखा है, लेकिन इसमें जो तीसरे सिपारे में इस प्रसंग को लिखा गया है। कुन से ती पैदा भई ये जो खलक आम, ये आम खलक जो जीव सृष्टि कुन की पैदाइश नारायण के संकल्प से हुई है, और एक एक हाथ की और दूसरी पैदाइश दो हाथ की बताई गई है। एक हाथ की यानी सत्ता का स्वरूप अक्षर ब्रह्म, दो हाथ की पैदाइश यानी चिदघन स्वरूप श्यामा जी सहित ब्रह्म सृष्टियों की जमात। अब ये ब्रह्म सृष्टियों की जमात और अक्षर ब्रह्म सृष्टि करता, क्योंकि कुरान पढ़ने वाले तो कहते हैं कि खुदा निराकार है, निर्वि बेचुन बेचगुन बेसबी बेनिमुन, उसकी कोई सूरत नहीं है।
और एक जगह लिखा है खुदा अल्लाह ताला को जब मेराज की रात्रि में दर्शन किया तो उनके अमृत सूरत को देखा। अमृत सूरत मतलब किशोर स्वरूप। उनके जुल्फों को देखा, घुंघराले बालों को देखा। जब वो निराकार है फिर ये घुंघराले बाल और ये अमृत सूरत, ये बात आपस में बैठ नहीं पाई। अलग अलग प्रसंगों में अलग अलग रूप से वर्णन किया जाता है। दोनों को अगर इकट्ठा करके इसका समाधान निकलने चलो तो कोई समाधान ही नहीं निकलता। या तो फिर कहना पड़ेगा साकार स्वरूप कहना पड़ेगा, रूपवान कहना पड़ेगा, फिर उसका स्वरूप कैसा है, ये सारी दिक्कत होती है। इसीलिए एक हाथ की पैदाइश क्या है, दो हाथ की पैदाइश, ये नहीं समझ पाए। अब एक और पैदाइश है चौथे नंबर की, वो खिलकत की बताया गया। खिलकत यानी पड़ोसी। अक्षर ब्रह्म ने कालमाय के ब्रह्मांड में ब्रज में आकर के चौबीस हजार सुरता धारण किया। जागनी ब्रह्मांड में उनको ईश्वरीय सृष्टि कही गई। ये अक्षरातीत के पड़ोसी अक्षर की सुरता होने के कारण इनको खिलकत यानी पड़ोसी कहा गया, क्योंकि ये स्वर्ग वैकुंठ निराकार की भी नहीं है और बेहद की भी नहीं है। और बड़ी मुश्किल की बात तो ये है कि अक्षरधाम में भी इनका मूल अंग या को धाम में ना है, और न इनकी परातम ब्रह्म सृष्टि की तरह अक्षरधाम में है और न योगमाया के ब्रह्मांड में ही है। तो ये समझ में नहीं है आखिर ये खिलकत की पैदाइश है क्या। और पांचवें नंबर की पैदाइश थी मूल इब्तदाई की। मूल इब्तदाई मतलब मूल मिलावा खिलवत खाना में जिनके परातम बैठी हैं और जिनको मोहम्मद की रूह ने कहा कि इनकी रूहों के ऊपर गुनाह लगा है, इसलिए नहीं बोल रहे हैं, इनके मुंह में ताले लगे हुए हैं। तो ये क्या है, इनको समझ में नहीं आया। तो ये पांच प्रकार की पैदाइश के बारे में ये कुछ नहीं कह सके, इसलिए कहते हैं कि इसका मैं जवाब नहीं दे सकता। तो जवाब नहीं दे सकते हो तो बोलो हम जवाब नहीं दे सकते, उनसे जवाब लेंगे। तो कहते हैं कि ठीक है, हम उनसे जवाब लेंगे। श्री जी ने इनके पांचों के पांचों समझा दिए। अब उनके सवाल के जवाब नहीं आए तो वो क्या कहते हैं, अब पूछे कि इन पांचों प्रकार की पैदाइश हमने बता दिया, लेकिन तुम बताओ इन पांचों में से किस में से हो। यदि कहा जाए कि हम कुन के हैं तो कहते कि ये निराकार मंडल से आगे जा ही नहीं सकते, तो तुम्हें चौथे आसमान का तो कोई हक ही नहीं बनता। अब एक हाथ की पैदाइश, दो हाथ की पैदाइश बेचारे जानते ही नहीं, मूल इब्तदाई खिलकत की जान ही नहीं पाए। तब काजी के दिल में भई जो दुदली। अब काजी अब्दुल रसूल दो धार में पड़ गया, करूं तो क्या करूं, या हाँ कहूं या ना कहूं। तब जवाब आया नहीं, तब बात कही बिचली। अब बिचली हुई भटकी सी बात करने लगे।
तब बलदीवान ने कही, ए मियाँ तुम भूल के बात करत हो, छूटा वह हुक्म। तुमने तो कहा था कि जो पूछोगे, जहाँ से पूछोगे उसका जवाब देंगे। अब तुम दो तरीके की बात कर रहे हो, तुम्हारे बातों में कोई दम है नहीं और कोई विश्वासपूर्ण उत्तर नहीं दे पा रहे हो, इसीलिए अब तुम्हें इनके साथ बैठ करके शास्त्रार्थ करने का जो तुमने शर्त किया था वो शर्त के अनुसार तुम सफल नहीं हो पाए, इसलिए अब इनके साथ बैठ करके बात करने का तुम्हारा हक छीन लिया गया। तब काजी कदमों लगा किया सेजदा हक, बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की। काजी अब्दुल रसूल ने श्री जी को सिजदा कर दिया और क्या कहता है आगे, हम तहकीक पहचानिया ये बात बड़ी बुजुर्ग। अभी उसको तो तारतम ज्ञान सुनाया भी नहीं गया, परमधाम का ज्ञान सुनाया भी नहीं गया। वो सोचता है कि मैंने आज तक जो कुरान पढ़ा, मेरी बातों को कोई भी आज तक काट नहीं सकता था, और जिनके एक सवाल में मैं पहले ही सवाल में फंस गया, इसका मतलब इनके अंदर कोई अलौकिक शक्ति है। उसको विश्वास था कि इस ब्रह्मांड का तो कोई भी आ जाए मेरे सामने दम नहीं मार सकता, लेकिन इनके सामने मेरी दम निकल गई, इनके सामने। इसलिए उन्होंने श्री जी के चरणों में अपना सिर रख दिया और कहते हैं कि ये जमाने के खाबंद हैं, इनके सामने मैं अपना सब कुछ निछावर कर देता हूँ। कहते हैं कि मियाँ जी तुम कह करके छूटना चाहते हो, तुम दिल से कह रहे हो या केवल छूटने के लिए ये कह रहे हो? तो मियाँ जी क्या बोलते हैं अब सुनिए। तब जवाब काजी दिया, मुसाफिर सिर हमारे, जो हम झूठे बोलही तो यही हमको मारे। कहते हैं बलदीवान जी, यदि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो इस कुरान की कसम खा करके कहता हूँ, कुरान को उठा करके सिर में रखा और कहते हैं मैं इस कुरान की कसम खा करके कहता हूँ, ये वक्त आखिरत के ज़माने के खाबंद, ये साक्षात इमाम मेहदी अल्लाह ताला के स्वरूप हैं। उन्होंने पहचान लिया। हरिद्वार में गए सारे Hindu के जितने भी मत पंथ के बड़े बड़े आचार्य लोग थे, उनके साथ शास्त्रार्थ हुआ। भले उस समय अपने मर्यादा के कारण इतनी जनता के सामने अपने धर्म की प्रचार करने के आए, अब सारे चिंतामणि जैसे तो नहीं हो सकते, तारतम भले नहीं लिए, लेकिन सबने स्वीकार कर लिया कि ये निष्कलंक बुद्ध स्वरूप है। बीतक हमें स्पष्ट करती है कि श्री प्राणनाथ जी का स्वरूप निष्कलंक बुद्ध स्वरूप पूर्ण ब्रह्म परमात्मा, ब्रह्मात्माओं के सिरताज अक्षरातीत का स्वरूप है और उनकी पहचान हो जाने से बुरी पूरी बीतक पढ़ लेने सुन लेने से यदि हमें अच्छी तरीके से समझ में आया तो आखिर में यही निर्णय निकलता है कि ये बीतक और किसी की नहीं, ब्रह्म आत्माओं और परब्रह्म के स्वरूप की बीतक है और अंतिम समय तक उनके चरणों के पीछे लग करके हम मूल मिलावे तक पहुंच सकते हैं, भवसागर से पार हो सकते हैं। ये उनकी बीतक हमें ये समझ में आती है। सो शरत आए पहुंची फरदा रोज कयामत, जो खुदा अल्लाह ताला ने कहा था कि कयामत के समय में खुद खुदा अल्लाह ताला आएंगे, वो समय कयामत का समय यहाँ जाहिर हुआ। अब कहते हैं कि बलदीवान जी अच्छा ठीक है, इन्होंने तो स्वीकार कर लिया, कसम खा ली। अब कुन कुछ पंडितों को बुला लिया जाए कि ये Hindu धर्म ग्रंथ के भी जो बड़े बड़े महारथी हैं, पंडित लोग हैं, दिग्विजय पंडित, इनको बुला करके शास्त्रार्थ कराया जाए। सुंदर वल्लभ बद्री बनारस से तीन बड़े प्रकांड विद्वानों को बुला लिया गया और इन तीनों ने मिलकर के कुछ सवाल लेकर के आए, इनको बुलाया और श्री जी के सामने इन तीनों को उपस्थित कर दिया। तब सुंदर बल्लभ बद्री और बुलाए पंडितन, तिनको लगा पूछने ये बात कैसी इत। अब बलदीवान जी ने सारे कार्य करना शुरू किए। बद्री को बुलाए के महाराजे पूछी बात खरी। अब उन तीनों में से जो सर्वश्रेष्ठ बद्रीदास जी थे उनको प्रमुख बना करके श्री जी के सामने अब ये आए। और यहाँ छत्रसाल जी, क्योंकि ये Hindu धर्म ग्रंथ पक्ष के तो ये भी अच्छे प्रकांड विद्वान थे, इसीलिए श्री जी से पहले छत्रसाल जी से होकर के इनको गुजरना पड़ा। बद्री को बुलाए के महाराजे पूछी बात खरी, ये जो सवाल भागवत के चित्त दे चर्चा करी। भागवत के कुछ प्रश्नों को लेकर के अब यहाँ चर्चा होने लगी। तब बद्रीदास ने प्रश्न सुने दे कान। छत्रसाल जी ने जो प्रश्न किए बद्रीदास जी वो प्रश्नों को सुन रहे हैं। ये बात श्री कृष्ण की होए न बिना भगवान। अब कहते हैं बद्रीदास जी आपने जो ऐसे सवाल पूछ दिया, इन सवालों के जवाब तो भगवान श्री कृष्ण ही दे सकते हैं, हम नहीं दे सकते। शायद छत्रसाल जी का प्रश्न यही रहा होगा, क्योंकि यहाँ वो प्रश्न नहीं लिखा है। जैसे बद्रीदास जी ने उत्तर दिया उसको सुनते हुए ऐसा लगता है कि भगवान श्री कृष्ण ही दे सकते हैं। इसका मतलब उनको यही प्रश्न पूछा होगा कि ब्रज की लीला अखंड हो रही है, जहाँ दिन भी है रात्रि भी है, और ब्रज लीला करने वाले भगवान बाल मुकुंद जी हैं, और रास की लीला हो रही है वहाँ केवल रात्रि ही रात्रि की लीला हो रही है, और वहाँ केवल बांके बिहारी जी लीला कर रहे हैं, तो ये दो दो कृष्ण किस प्रकार से हैं? अब ब्रज की लीला में दिन भी है और रात्रि भी है, और रास की लीला में केवल रात्रि ही, वहाँ दिन नहीं होता। जब दिन होता नहीं तो फिर वो रास लीला कौन, ब्रज लीला कौन सी है जिसमें दिन भी है और रात भी है? तो अब इन भागवत में सारे इन प्रश्नों का उत्तर कहाँ से मिलने वाला?
जहाँ से काल माया का ब्रह्मांड का ज्ञान जा करके समाप्त होता है, तारतम ज्ञान की पहली सीढ़ी वहाँ से शुरू होती है। और ये बेहद के बारे में जब पूछा गया तो बद्रीदास जी भी सीधे थे बेचारे, जैसा जैसा उनको उकला अंदर से अंतरात्मा ने आवाज़ दिया कि इस चीज़ को तो हमने आज तक पढ़ा नहीं, सुना नहीं। चतुरा पोकरण ने जाके लालदास जी को कहा था कि भाई आपकी दिव्य दृष्टि कब खुलेगी, अखंड ब्रजरास नजर आएगा, तो वो भी चौंक गए थे। अब यही काम बद्रीदास जी के साथ हुआ। कहते हैं कि ये तो भगवान ही जवाब दे सकते हैं, हम तो इसका जवाब नहीं दे सकते। श्री जी के साथ जाने की उनकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। बलदीवान जी कहते हैं कि दो दिन हो गए छत्रसाल जी श्री जी के चरणों में आए, इतने बड़े दिग्विजय पंडित जिनके सवालों का जवाब दुनिया में किसी के पास नहीं होता था। अब छत्रसाल जी के एक ही सवाल का जवाब नहीं दे पाए तो श्री जी के साथ इनको क्या पेश किया जाए। बद्रीदास जी वहाँ से लौट करके चले गए और सुंदर बल्लभ और अन्य पंडितों ने उनको पूछा कि भाई बद्रीदास जी आप कैसा शास्त्रार्थ करके आए बताओ। तब श्री महाराजा ने पाया बद्री पर सुख रस रहा चर्चा मैंने कहा न जाए अमुख। छत्रसाल जी को बड़ी प्रसन्नता हुई क्योंकि अब उनके चाचा श्री को संतुष्टि होने वाली है। आधी रात उपरांत घरों गया बद्री, सब पंडितन मिलके बातें पूछी। तब अब सभी पंडितों ने बद्रीदास जी से पूछा कि आप कैसा शास्त्रार्थ करके आए। तो कहते हैं कि जैसे उन्होंने प्रश्न पूछा उस प्रश्न का यथार्थ यथार्थ मैंने उत्तर दे दिया और ये कह दिया कि आपके प्रश्न का उत्तर तो श्री कृष्ण जी ही दे सकते हैं, बाकी हम नहीं दे सकते हैं। तो उन्होंने बद्रीदास जी को फटकार लगाई, तुझे तो वहीं मर जाना चाहिए था, जिस झूठ से तेरा पेट पल रहा था आज क्यों उसको तुमने सत्य साबित करके आ गए, अब कल तुम्हें कौन पूछेगा। बद्रीदास जी कहते हैं कि भाई ज्ञान तो सत्य को जानने के लिए प्राप्त किया जाता है, किसी के ऊपर वर्चस्व कायम करने के लिए थोड़ी किया जाता है। इस प्रकार से सत्य को प्राप्त नहीं किया जा सकता। यदि कोई सत्य को हमें देने वाला है इस प्रकार से तो हम उस सत्य को ग्रहण कर ही नहीं सकते, क्योंकि हम अपने असत्य को ही सौ झूठ बोल करके सत्य साबित करने की चेष्टा करते रहेंगे तो हम कैसे सत्यवादी बनेंगे। और इन शास्त्रों ने हमें ये थोड़ी सिखाया, जैसा उचित लगा मैंने वैसे बोल दिया, लेकिन उनको वहाँ रहना दूभर कर दिया। कुछ भागवत के उल्टे सीधे प्रश्न बनाए जो भागवत में नहीं लिखे गए थे, पंडितों ने अपने तरफ से बना करके दिया। चलो कल जा करके बोलो हम शास्त्रार्थ करते हैं, तुम्हारे पीछे हम भी आते हैं। कुछ प्रश्न बना करके बद्रीदास जी को पकड़ा दिया। दूसरे दिन फिर चले गए, जा करके छत्रसाल जी से कहते हैं कि हम तो फिर बात करने के लिए, कल तो भूल में गलती में हमने कह दिया था, हम फिर आपसे बात करना चाहते हैं। हम दे तो सवाल बनाए के लेके जाओ तुम, हम सवाल बना करके देते हैं, आप लेकर के जाइए। प्रात समय उठ के आया बद्री दरबार, बल दीवान को बात से किया खबरदार। और बल दीवान जी को फिर कहा कि हम तो दोबारा बात करना चाहते हैं।
भई भेंट महाराज सो अब ही बातें करते और तब पूछा महाराज ने, रात की बात गई किस ठौर, रात को तुमने स्वीकार किया था, अब वो तुम्हारा ईमान कहाँ चला गया, अब कैसे बदली बदली सी बात कर रहे हो? ये प्रश्न भागवत के हम तो सब जानत, झूठी बातें बनाए के करने लगे। इत तुम प्रश्न जो बना करके लाए हो, जो मेरे पास अभी दिए हो, मैं तो भागवत पूरा पढ़ा हूँ शुरू से लेकर के अंत तक, लेकिन ये तो भागवत में कहीं लिखा नहीं, तुम कहाँ से लेकर के आए लिख के मुझे दिखाओ, वो प्रसंग दिखाओ। तो बद्रीदास जी कहते हैं, तब उस तब उस महाराज को चढ़ी रीस, चढ़ी बड़ी रीस, कही बुंदेला इन्हें गुरु न करें कोई न नवायो शीस। अब छत्रसाल जी को क्रोध आ जाता है, गुस्सा आ जाता है और कह देते हैं उठ करके, अगर ये इतना पंडित होकर के झूठ बोलते हैं, गुरु होकर के इतना बड़ा झूठ बोलते हैं कि भाई आपको उसको सबको एक सत्य की राह दिखाना चाहिए, उसकी जगह आप झूठ बोल रहे हो, तो ऐसा गुरु करने के बाद जो उनके पीछे चलने वाले भी कभी सत्य को प्राप्त नहीं कर सकते। इसलिए बुंदेलखंड के वासियों, ऐसे गुरु का कभी भी सम्मान सत्कार करके उनके पीछे चलने से हमें लाभ मिलने वाला नहीं है। इनके हाथ की पगड़ी कोई अपने सिर पर न बंधाइए। सुंदर बल्लभ बद्री भले मिले कलमा है, चौदह विद्या निपुण है पर एको जानत ना है। कहते हैं कि सुंदर बल्लभ बद्री बड़े पंडित विद्वान तो थे, लेकिन ब्रह्मवाणी के बारे में, ब्रह्म ज्ञान, अखंड तत्व ज्ञान के बारे में उनको एक भी प्रश्न का जवाब नहीं आया। अब उनके छत्रसाल जी के चाचा जी थे, उनको तसल्ली हुई कि हाँ ठीक है, जब इन्होंने स्वीकार कर लिया तो हमें भी स्वीकार कर लेना चाहिए, क्योंकि ये हमारे प्रमुख हैं। जब उन्होंने स्वीकार कर लिया तो ठीक है, श्री जी का स्वरूप साक्षात परब्रह्म का स्वरूप है, उन्होंने इस दलील पर स्वीकार कर लिया। जेर भय सब पंडित फतेह भई इस्लाम, काफर श्या मोह होए के ले गए अपने ठाम। अब वहाँ से ये लौट करके अपने अपने स्थान पर चले जाते हैं। और यहाँ इस समय पन्ना जी में इतना पाँच हज़ार की जमात का भोजन, पानी, राशन, कपड़ा इत्यादि सब कुछ सेवा कहाँ से चल रही है? वहाँ एक अफवाह फैल गई कि इनके पास तो एक कीमियागिरी का कार्य करते हैं, सोने, सोना बनाने का ये कार्य करते हैं, लोहे से स्वर्ण बनाते हैं, इसीलिए इनका खर्च चलता है। तो ये बात सुन करके छत्रसाल जी बड़े दुखी होते हैं और श्री जी उनको आशीर्वाद दे करके उनका शंका समाधान कर देते हैं कि किस प्रकार से सेवा कार्य चल रही है। ये प्रसंग हम कल के प्रसंग में सुनेंगे। आज समय पूरा होता है। सभी सुंदर साथ मिल करके चौपाई दोहराएंगे और आज के प्रसंग को यहाँ समापन करते हैं। बोलिए श्री Prannath धाम के धनी की जय, महाराजा छत्रसाल जू की जय। सभी मिलकर के चौपाई दोहराएंगे। खर्चा इत से पहुँचे नहीं, ए उठत है कहाँ से, है इनके पास रसायन, ए सबों जानी मन में, ए सबों जानी मन में। बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय।